तो कारवां शुरू हो चुका है स्पेशल Model Paper का। विशेष R and D team MKC की around two to three hundred people work every day, day and night for you to create the perfect Model Paper. और ये Model Paper नहीं है, ये आपके लिए ब्रह्मास्त्र हैं, रामबाण हैं आपके एग्जाम में आपकी सफलता को शत प्रतिशत सुनिश्चित करने के लिए। तो बिना देरी किए मैं यही कहना चाहूंगा, इन मॉडल पेपर्स को पूरा देखिए, बढ़िया नोट्स बनाइए, इन क्वेश्चन कलेक्शंस को इकट्ठा करिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को भी शेयर करिए, जिससे आप सब मिलकर के अपना सपना डिफेंस फोर्सेस को ज्वाइन करने का पूरा कर सकें। तो ये Model Paper ही नहीं है, ये हर बच्चे के लिए रामबाण है उसकी सक्सेस के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
जय हिंद बच्चों, मैं Satyendra Singh, faculty of mathematics. बच्चों आज की क्लास में NDA के लिए Model Paper लाया हूँ। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पेपर देने जाना जरूर इस पे, इस क्वेश्चन को जरूर देख कर जाना। हो सकता है कि ऐसे सेम टू सेम आपको क्वेश्चन देखने को मिले। तो बच्चा तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में। पहला क्वेश्चन है बाइनरी नंबर का। पता होगा आपको बाइनरी नंबर, जब अप्रैल मंथ का पेपर होता है तो बाइनरी नंबर का क्वेश्चन एक आता ही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या होगा आंसर। इसका, इस बाइनरी नंबर को हमें डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो डेसिमल में कन्वर्ट करने का रूल तो जानते हो ना, ये आपका इस तरह लिख लो। इसके नीचे दो की पावर जीरो लिखते हैं, इसके नीचे दो की पावर वन, दो की पावर दो, दो की पावर तीन, दो की पावर चार, दो की पावर पाँच, दो की पावर छः एंड दो की पावर सात। जीरो से स्टार्ट करना है, ठीक है। अब क्या करते हैं, मल्टीप्लाई किया जाता है। क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई किया जाता है। तो मल्टीप्लाई करने में क्या होगा, जीरो का मल्टीप्लाई क्या होगा, कट जाएगा। यहाँ भी ये कट रहा है और यहाँ भी ये कट रहा है, बाकी जो बच्चा ऐड कर लो। तो दो की पावर सात जो होता है एक सौ अट्ठाईस होगा, प्लस दो की पावर पाँच बत्तीस होता है, दो की पावर चार सोलह होता है, प्लस दो की पावर दो चार होगा और दो की पावर एक जो है दो होता है। इनको ऐड करके देखते हैं कितना आ रहा है। आठ दो दस, दस छः सोलह, सोलह चार बीस, दो बाईस, लास्ट में दो आना चाहिए, दो तो आ रहा है, बाईस हो गया। और तीन दो पाँच एक छः, छः दो आठ हो जाएगा। तो बच्चा कितना आ जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा D answer is correct answer हो जाएगा। ओके बच्चा, समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये भी क्वेश्चन सेम क्वेश्चन आ गया है, प्रैक्टिस के लिए है ये। अब इनको आपको बताना है कि ये डेसिमल में क्या होगा। तो देखो कैसे करोगे, अभी बताया हूँ उसी को फॉलो करके इसका फटाफट आंसर दो, कितना आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ भी लिखना दो की पावर जीरो, ये दो की पावर एक, ओके, एंड आपका यहाँ जीरो दो की पावर जी टू, दो की पावर थ्री, टू की पावर फोर एंड टू की पावर फाइव, ये होगा। फिर यहाँ भी क्या करना है, जीरो को कैंसिल कर देना है, क्योंकि जीरो का मल्टीप्लाई तो जीरो होगा, दो कट जाएगा। दो की पावर पाँच बेटा बत्तीस होता है, दो की पावर चार आपका सोलह होगा, प्लस क्या बच रहा है, दो की पावर दो बच रहा है तो दो आएगा, और फिर एक एक बचेगा, क्योंकि दो की पावर जीरो क्या होता है, वन होता है। कितना आया, छः दो आठ दो दस एक ग्यारह है, लास्ट में एक आएगा, सबके एक है, और तीन एक चार, चार एक पाँच हो जाएगा, तो आपका आया answer number C is correct answer हो जाएगा। ओके बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यस, कर रहा है लॉग सेवन बेस टेन का मान zero point eight four five one है, तो आपका इसका सिग्निफिकेंस फिगर बताना है कितना होगा। ठीक है, तो करना क्या है आपको, इसको y के बराबर मान लो सात के पावर माइनस का ट्वेंटी। अब यहाँ लॉग ले लो, लॉग बेस टेन पे लेना क्योंकि टेन पे दिया गया है तो टेन हो जाएगा, यहाँ माइनस का ट्वेंटी हो जाएगा और लॉग सेवन बचेगा, लॉग सेवन की वैल्यू आपको पता है zero point eight four five one दिया है, बस मल्टीप्लाई कर लो, जीरो आएगा, दो एक कम दो आएगा, दो पंजे दस आएगा, दो चौके आठ एक नौ हो जाएगा और दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, इतना चार अंक पे एक दो चार अंक पे ये सोलह पॉइंट नाइन जीरो टू दिया है। ठीक है, तो हमें सिग्निफिकेंस फिगर बताना है ना, इसमें इसमें बताना है किस कितने सिग्निफिकेंस फिगर होगा। मतलब कहने का ये है, सिग्निफिकेंस फिगर का मतलब बच्चा ये होता है कि आपको पॉइंट के बाद, मतलब इसके बाद ये कितना, कितने पॉइंट के बाद आपका जी कोई नॉन जीरो आएगा, तो ये हमारा सिग्निफिकेंस फिगर हो गया। तो पहली पहली की पहली वास्तविक अवस्था की स्थिति, मतलब कहने का पहली जो अवस्था है उसकी स्थिति क्या है वो चीज़ आपको पता करना है। तो यहाँ पर क्या सोलह आ रहा है ना बच्चा, तो सोलह इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो रहेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। मतलब पॉइंट के बाद सोलह जीरो के बाद कोई नॉन जीरो आएगा, सोलह जीरो के बाद कोई नाइन जीरो, मतलब ऐसे आएगा जीरो जीरो, ऐसे सोलह जीरो के बाद बच्चा कोई नॉन जीरो आएगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका सोलह आंसर है, जो आएगा वही आपका राइट आंसर होगा। क्लियर हुआ? क्योंकि जब इसको करोगे बच्चा ना तो एक अपॉन में सात के पावर बीस, अरे बहुत छोटा नंबर है यार, जब सात के पावर बीस करोगे बहुत बड़ा नंबर आएगा, और जब वन अपॉन में करोगे तो बहुत छोटा नंबर आएगा ना, तो इसका आंसर हो जाएगा A answer is correct answer. Okay बच्चों, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। यस, ये पूछा गया इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो देखो करना क्या है यहाँ पर, इसको आप क्या लिख सकते हो, दो की पावर आठ लिख सकते हो और दो की पावर सात तो एक सौ अट्ठाईस होता है, दो की पावर आठ लिख सकते हो, सॉरी चार के पावर में लिखना है ना बच्चा, क्योंकि चार के पावर में दिया है, ठीक है। तो इसको कर, कर के चल करो, देखो कितना आ रहा है, ये लॉग टू हो जाएगा, ये लॉग टू है, लॉग फोर है, और ये फोर के पावर कितना आएगा, फोर आ जाएगा, प्लस टू है, लॉग है, और यहाँ टू है, यहाँ दो की पावर एक बट्टे दो कर लो, क्योंकि रूट टू में है, रूट टू में है तो उसको क्या कर सकते हैं, रूट के टू की पावर वन बाई टू लिख सकते हैं। ओके, चलिए ये यहाँ आएगा, यहाँ जंप कर जाएगा, और ये लॉग फोर बेस फोर का मान वन होता है। ओवरऑल क्या बचेगा बच्चा, ये दो आएगा, लॉग यहाँ दो हो जाएगा और यहाँ चार आ जाएगा, प्लस इसका दो है, इसका नीचे आएगा वन बाई टू आ जाएगा, और लॉग दो बेस दो वन हो जाएगा, तो ये वन लिख लिया, और ये ऊपर जाएगा चार हो जाएगा, कुल मिला के ये तो चार आया। इसको सॉल्व करते हैं, इसको टू के पावर टू लिखेंगे, दो यहाँ आएगा, ये वन बन जाएगा, वन हो गया, ओवरऑल आपका वन आया और ये चार आया, ओवरऑल कितना आ गया, पाँच आ गया बच्चा। तो इसका D answer is correct answer. Clear हुआ कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यस, अगला क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, इसको आप लिख सकते हो बच्चा लॉग टू और ये टू के पावर टू लिख सकते हो, प्लस यहाँ लिख सकते हो माइनस, क्या है माइनस है, minus log two two to the power three लिख सकते हो, प्लस लॉग टू और यहाँ टू के पावर फोर, इस तरह से आप लिखते जाओगे, अनंत तक लिखना है। देखो यहाँ से क्या आएगा, वन बाई टू आ जाएगा और log two base two one हो जाएगा, माइनस ये आएगा आपका, ये हो जाएगा वन बाई थ्री आएगा, प्लस का वन बाई फोर आएगा, इस तरह से आता जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? अच्छा होता क्या है, आपको पता होगा कि लॉग वन प्लस एक्स जो होता है, वन प्लस एक्स ये होता है one minus one by one plus one by two factorial, two factorial नहीं होता, गलत लिख दिया, ठीक है। One minus x by one minus plus x square by two minus x cube by three plus dot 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 अनंत तक होता है, ठीक है, प्लस माइनस ऐसे होता है। तो यहाँ पर क्या दिया है, एक्स का मान यहाँ टू रख लो, जैसे वन रखोगे वन तो वन टू आ जाएगा यहाँ पर, तो ये वन माइनस वन प्लस ये वन बाई टू आ जाएगा, माइनस वन बाई थ्री आ जाएगा, प्लस वन बाई फोर आ जाएगा, डॉट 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 डॉट।
ठीक है, थोड़ा सा गलत कर दिया, सॉरी, थोड़ा सा गलत कर दिया इस क्वेश्चन में, ये नहीं होगा बच्चा, ये नहीं होगा, यहाँ पर जो है गड़बड़ कर दिया हूँ, थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ x माइनस होगा, प्लस होगा, माइनस होगा, इस तरह से होता है। तो जैसे आप x की वैल्यू वन रखोगे, इसको मिटाना पड़ेगा आपको, तो ये हो जाएगा आपका one minus one by two plus one by three minus dot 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 dot, इस तरह से होगा। अब यहाँ क्या है कि आप जब जैसे आप वन माइनस एक्स, ये माइनस कॉमन करोगे, one by two minus one by three plus one by four, इस तरह आएगा, और यही चीज़ लिखा गया है। तो जब यहाँ लिखोगे तो वन माइनस लॉग टू हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा one minus log two, I mean question D answer is correct answer हो जाएगा। थोड़ा सा चेंज कर लेना, यहाँ पर ऐसा कुछ है, ठीक है, बाकी आप करके देखना, यही आंसर आना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ए सेट दिया है, उसका दिया है कि y equal to e to the power x दिया है, और बी सेट दिया है y equal to minus x दिया है, तो बताना इनमें से कौन सा सही होगा। अच्छा ड्रॉ करते हैं, इस टाइप क्वेश्चन जब कभी भी आए बच्चा तो क्या करा, ड्रॉ किया करो, ग्राफ बनाया करो, उसके बाद आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पर एक तो आपको ग्राफ ये दिया गया है, कौन सा, हम्म, ये चीज दिया है, ये आपका है x प्लस वाई बराबर जीरो, ये वाला सेकेंड वाला, बी वाला ये रहा, ठीक है। अच्छा, और e के पावर माइनस एक्स का जो ग्राफ ऐसा होता है, e के पावर माइनस एक्स का ये होता है, तो इनमें दोनों को में कोई कॉमन हो रहा है? नहीं कॉमन हो रहा है, इसका मतलब इंटरसेक्शन जीरो, इसका मीन क्या है, इंटरसेक्शन क्या जगह है, जीरो हो जाएगा। बस सिंपल सा क्वेश्चन था आपको। बट ये क्या है, ये आपको क्वेश्चन करने के लिए आपको ग्राफ पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ, ई की पावर एक्स ग्राफ क्या होता है, ई की पावर माइनस एक्स ग्राफ क्या होता है, y इक्वल टू एक्स क्या होता है, y equal to minus x क्या होता है। तो हमने क्या किया, ये हमारा y इक्वल टू, ये y equal to minus x graph था और ये y इक्वल टू ई के पावर एक्स ग्राफ था। हमने इसको ड्रॉ किया, दोनों कट नहीं किया, इसका मतलब दोनों के बीच में कोई भी संख्या कॉमन नहीं है, यानी ए इंटरसेक्शन बी आपका कितना आ जाएगा बच्चा, फाइव आ जाएगा। बस ये काम करना था, ठीक है। देखने से लग रहा है कठिन क्वेश्चन है, लेकिन बट क्या है, बहुत आसान है। ओके बच्चों, जो है NDA के लिए आप देख रहे हो, ठीक है, इस नंबर पे कॉल करके फटाफट जो है अपनी सीट बुक कर लो, सीट आपकी लिमिट है। तो आगे next, two finite set A and B have m and n element respectively. If the total number of subset of A is 112 है, more than the total number of subset of B है, तो आपको बताना है नंबर एम की वैल्यू बतानी कितनी हुई। अच्छा ये बताओ कि नंबर ऑफ सबसेट का फार्मूला कितना होता है, टू के पावर एम होता है। अच्छा, और दूसरे में क्या होगा, ये होगा, कह रहा इनका अंतर क्या है 112 के बराबर दिया। ठीक है बच्चा, यहाँ पर क्या टू के पावर एम है माइनस टू की पावर एन है इक्वल टू ये दिया है।
तो क्या है यहाँ पर टू के पावर एम एन को कॉमन कर लो, यहाँ से आएगा टू के पावर एम माइनस एन आएगा, माइनस का वन आएगा, और यहाँ होगा सोलह सत्ते एक सौ बारह होगा। इस तरह ब्रेक कर लेंगे। अब क्या लिख लेंगे, टू के पावर एन था और यहाँ टू के पावर एम माइनस एन था, माइनस वन इक्वल टू इसको दो की पावर चार लिख लेंगे और सात को लिखेंगे दो की पावर तीन माइनस का वन लिख लेंगे। ठीक है, अब कंपेयर करोगे तो क्या आएगा, कंपेयर आप हिट एंड ट्रायल लगा देंगे इस तरह से, है ना। देखो क्या है, दो अननोन है, एक ही इक्वेशन है, तो सॉल्व हो पाएगा कि नहीं, नहीं हो पाता है, है ना। दो अननोन है तो दो इक्वेशन होनी चाहिए। यहाँ पर क्या है, दो अननोन है बट एक ही इक्वेशन है, तो m और n की वैल्यू तो पॉसिबल नहीं है। बट क्या है, ऐसे केस में अगर आप अगर हिट एंड ट्रायल लगाते हो तो आंसर आप निकाल सकते हो। तो वही कंसेप्ट को मैं भी फॉलो कर रहा हूँ हिट एंड ट्रायल का। तो जब इसको इस फॉर्मेट में लिख लिया तो n का मान कह दिया कि चार के बराबर है, n का मान चार हो गया और इसका मान जो हो जाएगा तीन के बराबर कर लेंगे, m माइनस एन का मान तीन के बराबर हो जाएगा, तो यहाँ m माइनस चार बराबर तीन हो जाएगा, तो बच्चा m का मान सात के बराबर हो जाएगा। तो कहीं देखो सात लिखा गया है, A answer is correct answer. बच्चा ये कंसेप्ट पता रहेगा तभी इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर पाओगे। ठीक है, हाँ नोट कर लेना, बार बार देख के से समझ जाना हीट एंड ट्रायल क्या है। बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिसमें हीट एंड ट्रायल के बिना तो कर ही नहीं पाओगे। ठीक है, हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दिस करा A minus A minus B minus करना हुआ। अच्छा इसको बनाओ वेन डायग्राम से। ए माइनस बी का मतलब जानते हो क्या होता है, ए में से बी को घटाना था, जब ए में से बी को घटाओगे तो ये आएगा, और जब ए में से ए में से इसमें से इतना घटाओगे तो इंटरसेक्शन बचेगा, तो सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यस, दिया हुआ है कि A intersection A cross B intersection B cross. बच्चा मैंने आपको बता रखा कि एन का स्क्वायर होता है, एन का स्क्वायर था, N is the common number. तो यहाँ पर जो आएगा देखो कौन स्क्वायर है, ये भी तो देख सकते हो ना। ग्यारह किसी का स्क्वायर होता है नो, दस किसी का स्क्वायर होता है नो, आठ भी किसी का स्क्वायर नहीं, तो आप तो ऐसे ही मार सकते हो कि नाइन होगा इसका आंसर। इस तरह से क्वेश्चनों का आप आंसर दे सकते हो। बट एन हमारा क्या होता है, कॉमन एलिमेंट होता है, तो तीन है कॉमन है, तो तीन के पावर दो नाइन हो जाएगा। तो आप फार्मूला से आप ऐसे बना सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव का क्वेश्चन दिया गया है, देखते हैं क्या होगा। अच्छा देखो स्वतुल्य का मतलब होता है तीन है तो इसके अंदर तीन तीन होना चाहिए, है छः है तो इसके अंदर छः छः होना चाहिए, ये भी है, नौ है तो नाइन नाइन होना चाहिए, और ट्वेल्व है तो ट्वेल्व ट्वेल्व होना चाहिए। इसका मतलब वो स्वतुल्य है। स्वतुल्य मतलब रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव तो होगा ही, कंफर्म है कि रिफ्लेक्सिव होगा। आगे देखते हैं, छः बारह है तो बारह छः भी होना चाहिए, बारह छः कहीं दिख रहा है बच्चा, ये तो बारह यहाँ छः बारह है तो बारह छः भी होना चाहिए, तो बारह छः तो है नहीं, तो इसका मतलब सिमेट्रिक नहीं होगा, सिमेट्रिक नहीं है तो तुल्यता संबंध नहीं होगा, तो केवल हमारा स्वतुल्य बनेगा। यहाँ देखो तुल्यता संबंध भाई इसमें रिफ्लेक्सिव तो है नहीं, तो रिफ्लेक्सिव जब सॉरी सिमेट्रिक तो है नहीं, तो सिमेट्रिक नहीं है क्योंकि छः बारह है तो बारह छः भी होना चाहिए, तो बारह छः तो कहीं दिखा नहीं, तीन बारह है ना, बारह छः नहीं दिखा, तो इसका मतलब वो संबंध सम्मित नहीं होगा, तो सम्मित नहीं होगा तो ये गया, ठीक है, और ये गया। अच्छा ये केवल, अच्छा एक मिनट और, और चेक कर लेते हैं कि आपका जो है ये दोनों तुल्यता गया और यहाँ पर सम्मित है, सम्मित गया, स्वत संक्रामक हो सकता है, देखते हैं संक्रामक भी चेक करके देख लेते हैं। संक्रामक का मतलब आप जानते ही होंगे, transitive means A R A, A R B हो एंड बी आर सी हो, ये कंडीशन हो तब हम चेक करते हैं कि ए आर सी है कि नहीं है। अगर ए आर सी है तो वो हमारा रिलेशन ट्रांजिटिव होता है और नहीं है तो कोई बात ही नहीं है। तो देख लेते हैं, देखो यहाँ पर, यहाँ पर छः का बारह के साथ है तो बारह का किसके साथ है, देखो बारह का बारह के साथ है तो छः के बारह के साथ होना, ये तो, ये तो बैठ रहा है। अच्छा आगे थ्री का नाइन के साथ है, तो नाइन का देखो किसके साथ है, तो नाइन का नाइन के साथ है तो थ्री का नाइन के साथ ये भी बैठ रहा है आपका। तीन का बारह के साथ है तो बारह का देखो तीन का हमारा तीन के बारह के साथ रिलेशन दिया है तो बारह के देखेंगे बारह का बारह के साथ तीन के साथ बारह ये भी बैठ रहा है। अच्छा तीन का छः के साथ है तो छः का देखो किसके साथ है, छः का आपका छः के साथ है और छः का बारह के साथ है तो तीन का तीन का बारह के साथ होगा वो भी है, और तीन का छः के साथ है तो तीन का छः के साथ ये भी है। इसका मतलब बच्चा ये तो आपका स्व ये हो रहा है, स्वतुल्य भी होगा और संक्रामक भी होगा, कंफर्म, यानी आपका रिफ्लेक्सिव भी होता होगा और ट्रांजिटिव भी होगा। क्लियर हुआ कि नहीं? चलिए नेक्स्ट लेते हैं क्वेश्चन नंबर यस, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चा। कह रहा है ये एपी में है, एपी में आपको पता है ना टू बी का मान ए प्लस सी के बराबर होता है, तो ए का मान तो ये टू के बन जाएगा और ए का मान माइनस पाँच है और बी ए माइनस का सिक्स हो जाएगा, तो के का मान आपका माइनस का थ्री हो जाएगा, ये माइनस का थ्री आपका राइट आंसर है। ओके बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर यस कह रहा A B C D and E एक ए पी में दिया गया है और ए हमारा ए से शुरू, जब कभी भी इस टाइप क्वेश्चन आए ना तो आप क्या करो, वन, वैसे कहा गया वन से शुरू है तो आप वन टू थ्री ही मान लो, ठीक है, मान कर ही कर लो, क्या है, हमें आंसर से मतलब होता है। तो यहाँ पर ए बी सी डी और ई कह रहा है ए पी में है, ए पी में है तो मानना शुरू करो। इसको हम क्या करेंगे, वन मान लेंगे, इसको टू मान लेना, इसको थ्री मानना, इसको फोर मानना, इसको फाइव मान लेना। मान कर देखते हैं क्या आ रहा है, ठीक है, तो मान कर देख लिया, करते हैं देखते हैं क्या है। अब ये वैल्यू यहाँ रख कर देखो क्या वैल्यू आ रही है। तो ए का मतलब वन है, चार इंटू बी का मान दो है, ठीक है, प्लस सिक्स इंटू सी का मान क्या तीन है, तीन हो गया, माइनस चार इंटू डी का मान चार है और प्लस ई का मान पाँच है। देखते हैं क्या आ रहा है, एक, ये माइनस का चार दूना आठ, प्लस तीन छक्के अट्ठारह, माइनस चार चौके सोलह, प्लस का पाँच, अट्ठारह पाँच अट्ठारह एक उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस में से चौबीस घटाओगे बारह आठ सोलह आठ चौबीस होता है बच्चा, तो काटोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा माइनस करने के साथ, है ना। आसान क्वेश्चन बन जाएगा इस तरह से करोगे तो, ठीक है, क्योंकि ए का मान तो वन दिया, वन से ही शुरू करना है, तो क्यों ना हम मान लें वन टू थ्री फोर फाइव मान लेंगे, इसमें रख कर देखेंगे जिसके साथ मैच कर जाए वही राइट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन है। एक, एक विद्यार्थी एक समांतर श्रेणी के सार्व अंतर को प्लस तीन के जगह पर माइनस तीन पढ़ता है, गलती से बाई मिस्टेक प्लस तीन लिखना था तो उसको माइनस तीन लिख देता है, तो कह रहा कि प्रथम दस पदों का योगफल माइनस तीस प्राप्त करता है, तो आपको बताना कि प्रथम दस पदों का वास्तविक योगफल क्या होगा। चलो भाई देखते हैं उसने क्या किया, सम का फार्मूला तो यही लगाया होगा ना, क्योंकि अपने से तो लगा ही नहीं सकता भाई, वैल्यू में वो चेंज कर सकता है, बाकी फार्मूले में थोड़ा चेंज कर पाएगा, है ना, ये है। तो यहाँ पर इसको कह रहा है कि तीस प्राप्त करता है दस पदों का, तो दस बट्टे दो कर लिया, ए का पता नहीं है तो ए को तो यही रहने देंगे, दस में से एक कम करेंगे नौ हो जाएगा, डी की जगह पर माइनस तीन कर लिया, तो ये कह रहा माइनस का तीस प्राप्त कर रहा है, है ना। चलो अब देखते हैं इसको सॉल्व कर देखते हैं क्या बन रहा है। ये गया बच्चा पाँच, पाँच से जाएगा ये पाँच छः के तीस, माइनस का छः आ गया, टू ए बचेगा, टू ए माइनस का सत्ताईस बराबर माइनस का छः बचेगा, तो टू ए का मान कितना हो जाएगा, इधर ले जाओगे तो माइनस छः प्लस का सत्ताईस हो जाएगा, तो ओवरऑल कितना हो गया, ये घटेगा तो इक्कीस हो जाएगा, टू ए का मान इक्कीस हो गया। हमें ए नहीं चाहिए ना, हमें तो दस पदों का योगफल चाहिए, तो ये दस पदों का योगफल ये हो जाएगा, टू ए का मान इक्कीस है, इक्कीस प्लस एन माइनस वन नौ हो जाएगा, हमें तीन तो वास्तविक तो तीन ही लेना था ना, तीन ले लिया।
इसको करेंगे पाँच आ जाएगा और यहाँ से आएगा इक्कीस और ये और ये हो जाएगा नौ सत्ताईस, तो कितना आएगा पाँच इंटू सात एक आठ हो जाएगा चार, तो पाँच से करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस, पाँच चौक बीस, बीस चार चौबीस, दो सौ चालीस आ रहा बच्चा। कैलकुलेशन करके देखना, मैंने तो कैलकुलेशन किया नहीं, अभी किया है, तो देखना दो सौ चालीस आ रहा है तो और आपका राइट आंसर है। ठीक है बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, if twice the eleventh term of A P is equal to seven time it, ये इक्कीस, तो पच्चीस टर्म का सम बताना है। ठीक है, अच्छा बच्चा जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए इलेवेंथ और पच्चीस टर्म, इक्कीस टर्म है ना, जोड़ने पर क्या आएगा, चलो देखते हैं क्या है। इलेवेंथ टर्म का ट्वाइस यानी दो इंटू इलेवेंथ टर्म, ये रहा इलेवेंथ टर्म, इक्वल टू दिया है seven time of twenty one term. भाई जो क्वेश्चन में कहेगा वही तो हम करेंगे। हमें कह रहा है कि ग्यारहवें पद का दो गुना इक्कीसवें पद के सात गुने के बराबर है, ये क्वेश्चन में कहा गया है, तो लिख दिया हमने। अच्छा क्या आएगा, ये टू आएगा, यहाँ पर है ए प्लस दस डी, क्या आएगा दस डी बराबर आएगा सात इंटू ये आएगा ए प्लस बीस डी आएगा, ये भी क्लियर है। चलो सात डी में सात ए में से दो ए घटाओगे तो पाँच ए आएगा, चलो पाँच ए लिख लिया, प्लस का सात एक सौ सात दूना चौदह, एक सौ एक सौ चालीस डी में से बीस घटाओ, एक बीस घटाओगे तो एक सौ बीस डी आएगा, इसका मान डी के बराबर हो गया। पाँच से डिवाइड करो, ए प्लस पाँच चौक बीस, पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, पाँच चौक बीस, और इसको क्या बोलते हैं बच्चा, इसी को बोलते हैं बच्चा पच्चीसवां पद। तो पच्चीसवां पद कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पूछा गया पच्चीसवां पद कितना होगा, तो जीरो आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, देखिए NDA है 2024 के लिए मिशन हमारा चल रहा है कि आपको 550 मार्क्स करना, इसीलिए हम आपको क्या कर रहे हैं, यहाँ पर आपको डिफाइन करने के लिए मॉक टेस्ट लेकर आ रहे हैं। तो बच्चा इसको भूलना नहीं है। साथ में अगर आपको प्रॉपर वे में पढ़ना है, ठीक है, अगर आप फ्रेशर हो, अभी ट्वेल्थ में पेपर देकर आए हो बच्चा, तो फटाफट इस नंबर पर कॉल करके सारी डिटेल पता कर सकते हो आप। ठीक है, देखो क्या होता है, एक बार एटलीस्ट कम से कम एक बार तो आपको ऑफलाइन में आना ही पड़ेगा, सोच समझना पड़ेगा कि NDA होता क्या है। ठीक है, कौन कौन से टॉपिक में पढ़ना है, किस टॉपिक का ज़्यादा वेटेज है, किसका कम है, किसको छोड़ना है, कितना स्कोर करेंगे तो हम NDA क्वालिफाई कर जाएँ। तो इसके लिए एक बार तो कम से कम एटलीस्ट आपको क्या है, यहाँ तो एडमिशन लेना ही पड़ेगा, ऑफलाइन में तो आना ही पड़ेगा। ऑनलाइन में ऐसा कुछ पता नहीं चल पाता है, बट क्या है ऑफलाइन में आपको प्रॉपर रूप में बताया जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा क्या हमें करना है। ठीक है, तो प्रैक्टिस करना है और इस नंबर पर कॉल करके इंक्वायरी लेना है, साथ में एडमिशन लेना है, ये तो भूलना नहीं है, ठीक बच्चा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, अगला क्या है, कर how many five digit telephone number can be construct using the digit zero to nine. भाई जीरो से नाइन आपको दस नंबर दिया गया है और पांच अंकों का नंबर बनाना है। ये चीज पांच अंकों का नंबर बनाना है, एक दो तीन चार पाँच, और कह रहा है स्टार्टिंग में सिक्सटी सेवन होना चाहिए। भाई सिक्सटी सेवन तो होना चाहिए। पहले ज़माने के क्या था नंबर थे, पहले के शुरू के नंबर फिक्स रहते थे, बाकी आगे चेंज हो जाते। लेकिन आज तो कोई भी चेंज हो जाए कोई फिक्स नहीं है, है ना। तो यहाँ पर ये नंबर तो फिक्स है। अब क्या है, टोटल नंबर दस है। टोटल नंबर क्या होते हैं, दस होते हैं, दो तो आपने लिख दिया, बचा क्या आठ, फिर बचेगा सात, फिर बचेगा आपका छः। चलो भाई देखते हैं मल्टीप्लाई करके कितना, आठ हो गया और यहाँ पर आ जाएगा सात छः के बयालीस हो जाएगा, आठ दूना सोलह हो गया, आठ चौक बत्तीस एक तैंतीस, कितना आया देखो भाई आ गया तीन सत्ता छत्तीस इज राइट आंसर। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, इसको दोबारा कर लेना। यस, अगला करा the number of ways in which five boys and six girl can be seated for a photograph. अब फोटोग्राफ के लिए खड़े हैं तो एक लाइन में खड़े होंगे, आगे पीछे नहीं खड़े होंगे, एक लाइन में है ना, तो सर्कुलर की बात किया गया है, अगल बगल न आए तो अगल बगल न आने के बॉयज़ को बैठाने का तरीका ये हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो जाएगा तरीका बॉयज़ के बैठाने का। अब गर्ल्स का पोजीशन कहाँ होगा, यहाँ हो सकता है, यहाँ, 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 यहाँ और यहाँ। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः पोजीशन पे पाँच को अरेंज करना है। तो इसका मतलब ये पाँच फैक्टोरियल होता है बच्चा और ये छः फैक्टोरियल होता है। तो देख लो कहाँ पर आंसर मैच कर रहा है, तो ये आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यस, कह रहा how many number of six digit. भाई छः नंबर है, छः लेटर है, छः नंबर है, छः डिजिट की संख्या बनानी है। तो इसके लिए क्या करोगे, एक दो तीन चार पाँच छः है, छः फैक्टोरियल होगा, बट जो रिपीट होता है ना बच्चा उससे डिवाइड करना होता। वन दो बार है, दो भी दो बार है और तीन भी दो बार है, तो इससे हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ऊपर हो जाए सात सौ बीस हो जाएगा और यहाँ पर दो दूना चार दूना आठ हो गया, आठ नौ बहत्तर और आ गया नब्बे, हमारा सी आंसर करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट लेते हैं। यस, अगला क्वेश्चन है, in a mathematic paper there are are three section containing four. अच्छा, कर एक मैथमेटिक का पेपर है जिसमें तीन प्रश्न दिया है, चार चार पाँच और छः में हैं, प्रत्येक में तीन तीन प्रश्न लेना है। तो प्रश्नों के चयन करने कितनी प्रकार से किया जा सकता है। भाई हमें क्या करना है, चार में से एक तीन क्वेश्चन लेना है और पाँच में से तीन, पाँच में से भी क्या लेना है, पाँच में से भी तीन क्वेश्चन लेना है और छः में से भी तीन क्वेश्चन, भाई तीन ही क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो बस यही सॉल्व कर देखते हैं क्या आएगा। ये अगर चार आएगा, ये बच्चा दस होता है और ये हो जाएगा कितना, six into five into four upon में three into two into one, कितना आएगा, कटेगा बीस, अस्सी, आठ सौ, आठ सौ आ रहा है भाई, आठ सौ, आठ सौ आएगा, देख लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कह रहा है कि पांच सड़क गांव से से कस्बे की ओर जाती है, कितनी विधियों से एक ग्रामीण गांव से कस्बे और कस्बे से, मतलब जा भी रहा हो आ भी रहा है, ऐसे केस में पाँच फाइव सी टू कर लो, आ भी रहा जा भी रहा है, या तो five C two into two करो या तो फाइव सी टू कर लो, तो ये होगा five into four that is twenty, twenty दिख रहा है, यस बच्चा ट्वेंटी ये रहा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कह रहा है if the coefficient of x square and x cube in the expansion of, भाई इसमें कह रहा है कि तीन प्लस ए एक्स के पावर नाइन के एक्सपेंशन में आपको बताना कि एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर है, तो ए का मान बताना है। मतलब हम पहले इसका जनरल टर्म लिखेंगे टी आर प्लस वन, क्या होता है नाइन सी आर हो जाएगा, ए मतलब तीन के पावर आर हो जाएगा, ये आप लोगों को पता होगा, ए एक्स के पावर आर हो जाएगा, इतना तो क्लियर है। अब लेना क्या है, एक्स, एक्स स्क्वायर का गुणांक लेना है तो यहाँ आर का मान दो हो जाएगा, और यहाँ पे लेना है एक्स क्यूब लेना है तो यहाँ आर का मान तीन हो जाएगा, वो बराबर है, तो बराबर करके लिखते, लिखते हैं, ये आपका हो जाएगा बच्चा नाइन नाइन सी टू होगा, ठीक है, A three to the power, ये नाइन माइनस आर है बच्चा, नाइन माइनस आर है, जिसको बाई, बाई मिस्टेक हो गया, नाइन माइनस आर होगा, इसके बिना क्या फार्मूला ही नाइन एन माइनस आर होता है, ठीक है। तो यहाँ होगा, यहाँ पर दो रखोगे बच्चा सात हो जाएगा, सात into A, A, A to the power, वैसे गुणांक लेना है तो गुणांक ही लो ना बस, ये दो आ जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा नाइन सी थ्री होगा, और थ्री के पावर थ्री माइनस करोगे तो कितना सिक्स आएगा, और ए हो जाएगा ए का क्यूब हो जाएगा। भाई गुणांक लेना है एक्स से तो कोई मतलब नहीं है, यहाँ भूलना नहीं है, nine nine N minus R होता है। देखो अब क्या है, काटना शुरू करो, काटने में तो आप अच्छे हो ही है ना, ये कटेगा इससे पूरा एक बच जाएगा, ये पूरा कटेगा एक बच जाएगा, यानी ए का जो मान होगा ये नाइन सी टू और एक बचेगा सात, तीन बचेगा, तीन एक पावर है, और यहाँ होगा नाइन सी थ्री। इनका मान देखते हैं क्या आएगा, इसको सॉल्व करके देखो, नाइन इंटू एट इंटू बच्चा सेवन होगा, अपॉन में टू इंटू वन और थ्री भी तो होगा अपॉन में, ये होगा नाइन इंटू, अच्छा एक मिनट एक मिनट गलत हो गया बाई मिस्टेक, ये एक ही होगा बस, ठीक है, यहाँ आगे नहीं बढ़ोगे नहीं, ठीक है।
यहाँ पर होगा ऐसा eight into seven, eight into seven upon में three into two into one, two into one, two into one से कट जाएगा, नाइन एट नाइन एट कट जाएगा, तीन ऊपर जाएगा नाइन हो जाएगा और नीचे आएगा सात, नीचे सात आएगा, नाइन बाई सेवन है क्या कहीं? Yes, D answer is correct answer हो जाएगा। ओके बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये सारी बुक हैं, बार बार कहते हैं कि ये बुक जो है अपने आप में यूनिक बुक है। अब बेटा इसको आप पढ़ लेते हो ना, चाहे वो मैथमेटिक्स, चाहे इतिहास की हो, चाहे रसायन विज्ञान की, भौतिकी का है, फिजिक्स का है, मैथ का भी होगा। अच्छा मैथ का तो हम पढ़ा बता ही रहे हैं, ठीक है। तो ये मैथ की जो बुक है, ये सारी बुक जो है अपने आप में यूनिक है। बाकी अदर किसी बुक से कंपेयर करोगे ना बच्चा तो बहुत सारा डिफरेंस मिलेगा। और साथ में जो हमारी बुक है बेटा केवल NDA के पर्पज़ से बनाई गई है, ना जेई मेंस ना एडवांस, इनके पर्पज़ से नहीं बनाई गई है। तो ये जितनी भी बुकें हैं अपने आप में यूनिक है, तो बच्चा इनको भूलना नहीं आपको, ठीक है। यस, अगला क्या, द कोफिशिएंट ऑफ एक्स के power twenty in the expansion of ये। अच्छा बच्चा ये ध्यान से देखो, इसको कुछ लिख सकते हो ना? हाँ लिख सकते हैं भाई। आप कहोगे कि सर हम इसको वन प्लस एक्स के पावर सिक्सटी लिख सकते हैं, है ना। अब ये वन प्लस एक्स की पावर क्यूब है और ट्वेंटी ऑलरेडी है, तो ये जाए। इसमें आपको बताना है कि एक्स के पावर ट्वेंटी का गुणांक बताना था बच्चा, क्या हो जाएगा ये गुणांक बराबर क्या होगा, N C R twenty C R का मतलब हो जाएगा ट्वेंटी और एक्स के पावर ट्वेंटी होगा तो हमें गुणांक से मतलब है ना, तो ट्वेंटी सिक्सटी सी ट्वेंटी होगा। अच्छा एक चीज़ यहाँ आंसर तो मैच नहीं कर रहा है, लेकिन एक बात और पता है कि हमें एन सी आर जो होता है N C N minus R के बराबर होता है। तो हमारा ये जो होगा सिक्सटी सी ट्वेंटी जो होता है सिक्सटी सी फोर्टी के बराबर होगा, तो इसका आंसर ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यस, आगे बढ़ते हैं। कह रहा इसमें x के पावर फोर्टीन का गुणांक बताना। अच्छा इसके विस्तार में आपको बताना क्या है, x के पावर फोर्टीन का गुणांक बताना। तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, इसको वन प्लस एक्स के पावर सिक्स लिख सकते हो और वन प्लस एक्स स्क्वायर के पावर सिक्स, इतना लिख सकते हो ना। फैक्टर कर लिया भाई, ज़्यादा कुछ नहीं किया है। अब इसका एक्सपेंशन तो आपको पता है ना, इसका एक्सपेंशन हो जाएगा one plus six C one x plus six C two x square plus six C three x cube plus six C four x के power four plus six C five x के power five and six C सिक्स एक्स के पावर सिक्स। ये तो हो गया, हमने पूरा एक्सपेंड कर दिया। अभी और भी एक्सपेंशन करना है, बचा हुआ इसका, तो ये करोगे one plus six C one x square plus six C two x की पावर चार plus six C three x की power six plus six C four x की power eight plus six C five x के power ten plus six C six x के पावर ट्वेल्व। ये तो हमने पूरा एक्सपेंड कर दिया, पूरा अच्छे से एक्सपेंड कर दिया। अब इसकी वैल्यू बतानी है आपको। इसकी वैल्यू देखो, फोर्टीन लाना है तो इसका मल्टीप्लाई फोर्टीन के साथ करोगे, फोर्टीन तो है नहीं। यहाँ पर क्या एक्स है तो थर्टीन से करोगे, थर्टीन है नहीं, स्क्वायर है, फोर्टीन लाने के मतलब इनका जब गुणा, इनका जब आपस में गुणा होगा तब आपको क्या मिलेगा, x के पावर फोर्टीन मिलेगा। तो सिक्स सी टू होगा इंटू सिक्स सी सिक्स हो जाएगा, प्लस ये क्यूब है, क्यूब का जब इलेवन से गुणा होगा x के पावर इलेवन तब फोर्टीन आएगा, यानी यहां से भी कुछ नहीं मिलना है। आगे ये चीज करो, यहां पर क्या दिया, x की पावर फोर दिया है, फोर का जब टेन के साथ मल्टीप्लाई होगा, मतलब इन दोनों का जब मल्टीप्लाई होगा तब आपको फोर्टीन मिलेगा, x के पावर फोर्टीन मिलेगा, तो x के पावर फोर होगा, x है सिक्स सी फोर होगा इंटू सिक्स सी फाइव हो जाएगा, प्लस अब देखो यहाँ पर क्या है, फाइव नहीं लिखा क्या, ओ फाइव नहीं, यहाँ फाइव है बच्चा, यहाँ फाइव है, फाइव से कहीं नहीं मिलेगा। सिक्स जब करोगे, सिक्स का जब एट में गुणा होगा तब मिलेगा, यानी सिक्स सी सिक्स होगा इंटू सिक्स सी फोर हो जाएगा इनका। अब इन्हीं को सॉल्व करके पता करना आप कितना हो सकता है, ठीक है, कितना हो सकता है, इनको सॉल्व कर देखो कितना ओवरऑल हो सकता है। तो छः से बारह का मतलब होता है छः इंटू पाँच अपॉन में दो करोगे तीन पंद्रह आएगा, यहाँ यहाँ तो पंद्रह आएगा और इसका मान एक होता है। चलो आगे बढ़ते हैं, six C four, six C four का मान सिक्स टू टू के बराबर होता है, तो यहाँ पर सिक्स इंटू फाइव अपॉन में टू इंटू वन करोगे, ये भी पंद्रह ही हो रहा है, पंद्रह इंटू और ये होगा छः होगा, प्लस इसका मान एक होता है और इसका मान भी पंद्रह होगा, पंद्रह पंद्रह तीस हो गया, और पंद्रह पंद्रह तीस और पंद्रह छक्का नब्बे, नब्बे और तीस एक सौ बीस हो रहा बच्चा, तो इसका मतलब B answer is correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
कर रहा two dice are thrown simultaneously, the probability of obtaining a total of score 5। क्या कितना प्यारा क्वेश्चन आ गया। मैंने इसके लिए शॉर्टकट बता रखा है ना, है ना। टू डाइस है, टू डाइस है तो टू डाइस के लिए यहाँ सेवन लिखते हैं, यहाँ सिक्स लेते हैं, यहाँ फाइव लेते हैं, यहाँ फोर लेते हैं, यहाँ थ्री लेते हैं, यहाँ टू लेते हैं। यहाँ वन से शुरू करते वन टू थ्री फोर, भाई आगे नहीं बढ़ना, क्यों फालतू में हम दिमाग खर्च करें। इसके नीचे फोर आ गया, फोर अपॉन में थर्टी सिक्स, चार नौ में छत्तीस आ गया, एक बट्टे नौ आंसर। ठीक है, आगे भी होता है one two three four five होता है, यहाँ सिक्स होता है, यहाँ eight nine ten eleven and twelve करोगे तो यहाँ फाइव होगा, फोर होगा, थ्री होगा, टू होगा, वन होगा। वैसे मैंने शॉर्टकट कई बार इस टाइप का बता रखा है। ठीक है, तो पाँच के नीचे कितना आ रहा है सम जो है, टोटल स्कोर सम कितना है, पाँच आए, पाँच के नीचे चार है, चार अपॉन में छत्तीस करोगे तो प्रोबेबिलिटी एक बट्टे नौ हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके बच्चा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। राम एक मित्र से मिलने जाता है, राम को ज्ञात होता है कि उसके मित्र के पास दो बच्चे हैं। अच्छा, इनमें से एक लड़का है, एक तो फिक्स हो गया, लड़कियां दोनों नहीं है, मतलब एक तो लड़का है। तो सैंपल स्पेस क्या बनेगा, बच्चा हो तो दोनों हो सकता है, दोनों बॉय बॉय हों, बॉय गर्ल हो और गर्ल बॉय हैं, यही हो सकता है, और बाकी जो केस नहीं बनेगा क्योंकि दोनों गर्ल्स आप ले ही नहीं सकते। कह रहा उसमें कि एक लड़का तो हंड्रेड परसेंट है। अच्छा, मान लिया एक लड़का और एक लड़की के आने के समान घटनाएं हैं, तो दूसरे बच्चे के एक लड़की होने की प्रोबेबिलिटी बताना। तो दूसरा बच्चा लड़की कहाँ है, यहाँ पर है, तो एक जगह हो रहा और टोटल एक दो तीन है, तो बच्चा एक बट्टे तीन हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी एक बट्टे तीन आंसर। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, बस थोड़ा लिखने में थोड़ा इधर उधर कर दिया है, बाकी आप दिमाग लगाओ तो फटाफट आंसर दे सकते हो। ठीक है, हम्म, चलिए आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। कह रहा है कि if two cards are drawn simultaneously from the same set then probability that at least one of them will be the heart. कह रहा है कि दो कार्ड बावन पत्तों में से दो पत्ता निकाला जाता है, कम से कम एक के पान का पत्ता इक्का होना चाहिए। अरे भाई पान का इक्का तो एक ही होता है ना, तो एक होता है, एक में से एक लेना है और दूसरा पत्ता तो इक्यावन में से कोई भी हो सकता है, और टोटल हमें दो पत्ता लेना है ना, तो बावन में से दो पत्ता निकालना है। यही तो मतलब हुआ, कम से कम एक पत्ता क्या है, पान का इक्का हो। तो आपको पता होगा पान का इक्का तो एक ही होता है ना, तो जब एक ही इक्का होता है बच्चा, तो ये एक इक्के में से एक लेना है, बाकी जो दूसरा पत्ता बावन में से कोई भी पत्ता आ सकता है। ठीक है, बावन प-, बावन पत्ते में से कोई भी, इक्यावन में से कोई भी आ सकता है। तो इक्यावन सी वन अपॉन टोटल बावन सी वन, सॉल्व कर देख लो भाई क्या आ रहा है, ये वन आएगा, ये इक्यावन आएगा, और इसको करोगे बावन इंटू इक्यावन अपॉन में टू इंटू वन, तो टू ऊपर जाएगा, टू इंटू वन, ये कटेगा, एक आ गया दो और छब्बीस दूना बावन, तो कहीं दिख रहा है आंसर एक अपॉन में छब्बीस है तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार, दिमाग घुमाने वाला थोड़ा है, ठीक है। कम से कम एक पत्ता पान का इक्का हो, पान का इक्का पूछा, पान का इक्का भाई एक ही होता, दो तो होता नहीं है ना। अगर दो होता तो दोनों केस लगाने पड़ते, यहाँ पर एक ही होता है, एक में से एक लेना और बावन में से इक्यावन में से एक लेना, और टोटल कितना बावन में से दो लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है a fair dice is thrown twenty time. अरे भाई ट्वेंटी टाइम कह रहे एक डाई को, पासे को बीस बार उछाला जाता है और दसवें बार में चार सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। दसवें बार में सिक्स आना है, चौथी, चौथा सिक्स आना चाहिए। ये कह रहा है कि बीस बार तो उछाला जाता है, बीस बार क्या किया, उछाला जाता है। करा उसमें दसवें बार में, दसवें बार में चार सिक्स आना चाहिए। इसका मतलब बच्चा कि नौ बार में तीन सिक्स आया होगा, नौ बार में तीन सिक्स आया होगा, तब तो दसवें बार में आपको, दसवें बार में हमको क्या है कि चौ-, चौथा सिक्स लेना है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी। देखो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे आप, एक तो द, न, ये पता करो कि नौ बार में तीन आए, तीन, नौ बार में तीन आपका तीन सिक्स आए, तो नाइन, नाइन सी थ्री हो जाएगा, nine C six, nine C three होगा। और पी फार्मूला हमें बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पढ़े होगे ना, एन सी आर होता है, P to the power R होता है into Q to the power N minus R होता है। यही हम कंसेप्ट को लगा रहे हैं, ये probability of X equal to R का कंसेप्ट लगा रहे हैं, ठीक है। तो हम ये मान रहे हैं कि नौवें बार में तीन बार क्या आ, आ रहा है, सिक्स आ रहा है, तो नाइन सी थ्री होगा। पी सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी तो वन बाई सिक्स होती है, इसके पावर तीन आएगा। फिर नौ आने की क्यू का मान हो जाएगा पाँच बटे छः, पी का मान जब ये दिया है, पी का जब मान निकालो सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाई सिक्स होगी, तो क्यू के लिए निकालोगे एक में से वन बाई सिक्स माइनस कर लोगे तो पाँच बटे छः आ जाएगा, पाँच बटे छः आ जाएगा, तो इसके पावर क्या हो जाएगा, छः आ जाएगा। लेकिन ये तो हमारा, हमें तो नौ बार में छः की बताना है ना, यहाँ पर हमें क्या करना है, एक बार और दसवें बार में हमें क्या करना है, सिक्स लाना है, दसवें बार में चौथा सिक्स लाना, तो उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई सिक्स। अब इसी को सॉल्व करके हमें पता करना है कितना होगा, तो नीचे हो जाएगा आपका छः तीन नौ एक दस, यानी छः की पावर दस, तो ये तो गया, ये और ये हो सकता है। अच्छा ऊपर पाँच के पावर छः आएगा तो पाँच के पावर यहाँ पर पाँच सात दिया तो ये भी गलत है, इसका मतलब क्या आना चाहिए, यही आंसर होना चाहिए, है ना। हाँ करके देख लो, नाइन सी थ्री का मान कितना होता है, nine into eight into seven upon three into two into one, कितना है, तीन तिया नौ, और ये कटेगा तो कितना हो गया, दो चार बासठ चौरासी, यहाँ चौरासी आ रहा है, यही सी आंसर करेक्ट है। ओके बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कह रहा है ये dice roll three time the probability of getting a larger number than the previous number. अच्छा, कह रहा तीन बार टॉस किया गया है, कह रहा जो है जो आपका जो है नंबर है वो आगे के आगे के जो नंबर है उससे बड़े नंबर आने चाहिए। एक पासे को तीन बार उछाला जाता है तो प्रत्येक बार पिछले नंबर की तुलना में बड़ी संख्या आनी चाहिए। तो एक तो अब यहाँ टेबल बनाओ, पहले मान लो वन आया तो दूसरे पे मान लो दो आया, तो तीसरे पे क्या आएगा, तीन आएगा, चार आएगा, पाँच आएगा और छः आएगा, यही आएगा। ये आपका आउटकम चार हो गया। अच्छा तीन भी आ सकता है तो यहाँ क्या आएगा, चार आएगा, पाँच आएगा और छः आएगा, तो ये तीन आउटकम्स हो गया, तीन हो गया। अच्छा चार भी आ सकता है तो यहाँ पाँच आएगा, छः आएगा तो आउटकम्स दो हो जाएगा, और पाँच आएगा तो एक आउटकम छः, एक हो जाएगा। तो यहाँ हो गया चार तीन सात, सात तीन दस, यानी दस तो ये आ गया। पहले जब हमने क्या माना, वन माना है तब। अब आप मान लो पहले ये दो आए तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ तीन आएगा, तो यहाँ आएगा चार आएगा, पाँच आएगा, छः आएगा, तो ये आउटकम तीन हो जाएगा। अच्छा अगर चार आएगा तो क्या आएगा, पाँच आएगा, छः आएगा तो ये दो आएगा, अगर पाँच आएगा तो यहाँ पर छः आएगा तो ये आउटकम एक हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया तीन, दस तीन तेरह, अभी तक तो तेरह मिल गया आउटकम। अब पहले पे आपका तीन मान लो, तीन आए तो दूसरे पे चार आएगा तो इधर पाँच आएगा और छः आएगा, तो यहाँ पर एक तरी दो तरीका हो गया। अच्छा यहाँ पाँच मानोगे तो यहाँ केवल छः आएगा तो एक तरीका हो गया, तो ये तीन आ गया, ये तीन तरीका हो गया। ठीक है, अब मान लो पहले पर चार आए तो चार आएगा तो यहाँ पाँच आएगा तो केवल ये छः आएगा तो एक तरीका हुआ। तो टोटल तरीके कितने हो गए भाई, यहाँ से दस आया, यहाँ पर कितना आया तीन दो पाँच एक छः आया, छः आया, और यहाँ पर तीन आया और यहाँ पर एक आया, तो दस छः सोलह तीन उन्नीस एक बीस आया। तो बच्चा ओवरऑल क्या आ गया कि जो प्रोबेबिलिटी है ऊपर बीस आएगी और नीचे क्या आएगी छः की पावर तीन, तीन बार टॉस किया गया ना, हाँ थ्री, थ्री बार टॉस किया गया, तो ओवरऑल आंसर आएगा ट्वेंटी अपॉन में, ट्वेंटी अपॉन में आएगा ट्वेंटी अपॉन में दो सौ सोलह, पाँच से कटेगा चार से, चार पंजे बीस हो जाएगा और यहाँ चार पंजे बीस, चार चौके सोलह, यानी पाँच अपॉन में चौवन दिख रहा है कहीं आंसर, पाँच में यस बी आंसर बच्चा है बीस, पाँच अपॉन चौवन हमारा बीस आंसर है। ओके बच्चा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
करा एक कॉइन, एक fair coin is toss hundred times, the probability of getting tail and odd number of time. अच्छा देखो टोटल आपका जो प्रोबेबिलिटी निकालोगे बच्चा, प्रोबेबिलिटी यहाँ पर दो की पावर सौ होगा भाई, एक बार दो बार टॉस करते हैं तो दो की पावर दो आता, तीन बार टॉस करते हैं दो की पावर तीन आता, चार बार टॉस करते हैं दो की पावर चार आता। ऐसे सौ बार टॉस करोगे तो आउटकम कितना आएगा, दो की पावर हंड्रेड आएगा। अच्छा आउटकम्स क्या आएगा इसका, फेवरेबल आउटकम्स क्या है, ये तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हुआ। इवेंट कितनी बनेगी, तो करा ऑड नंबर पे टेल आए, तो ऑड नंबर पे क्या है, पहले पा सकता है, तीसरे पे आ सकता है, पांचवें पे आ सकता है। इसका मतलब है सौ सी वन होगा प्लस सौ सी थ्री होगा प्लस सौ सी फाइव होगा, इस तरह से आता जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा सौ सी, सौ सी नाइन्टी नाइन। ठीक है, तो ऊपर आप तो फार्मूला पता है ना, दो की पावर एन माइनस वन हो जाता है, इसका होता है एन माइनस वन, तो एक कम अगर निन्यानवे हो जाएगा और नीचे बच्चा दो की पावर सौ है, कटेगा तो एक बट्टे दो आंसर बन रहा है, तो इसका आंसर एक बट्टे दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या रहा है, ए यू आर एन एक अर्न में एक टोकरी है जिसमें नौ गेंदे हैं, जो कि तीन लाल है, चार नीली है और दो हरी है। तीनों गेंदों को बिना किसी प्रतिस्थापन के यदृच्छा रूप से निकाला जाता है। तो तीनों गेंदों के अलग अलग रंग की प्रोबेबिलिटी प्रायिकता ज्ञात कर, अलग अलग रंग की प्रायिकता निकालने के लिए मतलब क्या है, एक तो पहले नंबर पर नौ, तीन लाल है, तीन में से एक ले लो, चार में से भी एक लेना है और आपका दो में से भी एक लेना है, और टोटल कितना नौ है ना, नौ में से तीन लेना है, नौ में से क्या तीन लेना है, कर दो सॉल्व। तीन है, सॉरी यहाँ तीन है ना, हाँ तीन है बच्चा, तीन है, यहाँ तीन है, तीन में से एक लेना है, तीन लाल है ना, लाल तो तीन है तो तीन हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाए तीन हो जाएगा, आगे चार होगा, आगे दो होगा, और ये होगा नाइन होगा, एट होगा, सेवन होगा, अपॉन में three into two into one होगा। तो यहाँ से काटो, देखो कितना आ रहा है, ये हो जाएगा तीन इंटू आठ हो जाएगा ऊपर, और ये जाएगा ऊपर छः हो जाएगा, अपॉन नौ इंटू आठ इंटू सात हो जाएगा। ये आठ से आठ कट गया, तीन तिया नौ हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा, दो बट्टे सात हमारा आंसर आ रहा है। कहीं है? यस बच्चा, दो बट्टे सात हमारा B answer is correct answer हो जाएगा। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन आपका आज की क्लास का ये दिया है कि find the value of cos 29 pi by three का मान। ये तो बहुत आसान है यार, वैल्यू तो बच्ची वाला खेल है। ठीक है, करके देखते हैं क्या आएगा। कॉस 29 पाई बाई थ्री को आप क्या लिख सकते हो, पहले डिवाइड करके देखो क्या आएगा। डिवाइड करेंगे, तीन नौ में सत्ताईस plus two pi by three, यही होगा। अरे तीन नौ में सत्ताईस दो उनतीस होगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा। अब यहाँ पर ये देखो, ये नाइन पाई है, Nine pi plus pi by, अब आपको सोचना पड़ेगा नाइन पाई कहाँ आएगा। देखो दो पाई, दो पाई, चार पाई, छः पाई, आठ पाई और यहाँ नौ पाई, यहाँ नौ पाई, इसमें भी जोड़ा गया थर्ड में आ रहा, कितना थर्ड में आ रहा। तो बच्चा यहाँ थर्ड में आने का minus cos two pi by three होगा, minus cos two pi by three होगा। अच्छा इसको भी थोड़ा चेंज करो, माइनस का कॉस ये होगा pi minus pi by three, तो cos pi minus pi by three minus का होता है तो प्लस का बन जाएगा कॉस पाई बाई थ्री, और कॉस पाई बाई थ्री का मान एक बट्टे दो होता है। कहीं दिख रहा है बच्चा एक बट्टे दो आपका राइट आंसर है। इस तरह से मैंने बच्चा थर्टी क्वेश्चन आपको लेकर आया था, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन थे। इसको अच्छे से लिख लेना, लगा लेना, समझ लेना, अगर नहीं है तो और मेहनत करना शुरू कर देना बच्चा, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास में है, ऐसा नहीं कि बहुत दूर है। अब ज़्यादा ज़्यादा टाइम बचा, ज़्यादा टाइम बचा नहीं बच्चा, तो इसके लिए ठीक है, तो अच्छे से मेहनत करो। आपके सभी लोगों के लिए सिलेक्शन के लिए हमारे ओर से जो है बहुत सारी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं बेटा। और जितनी भी मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ बच्चा उसको देखते रहो, ठीक है। देखोगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस है बूस्ट होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू, जय हिंद।
सो जय Hind and most welcome again to Major Kalshi Classes के इस NDA वाले प्लेटफॉर्म में। तो सभी बच्चों के लिए आज फिर से एक बहुत ही अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन लेकर मैं अनुपमा पांडे हाजिर हूँ आपकी जनरल साइंस फैकल्टी। तो जल्दी से आई होप आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही हो क्योंकि होंगी क्योंकि एग्जाम्स बहुत ज़्यादा पास आ रहे हैं। जैसे जैसे आप घबरा रहे हो मुझे लग रहा है क्योंकि घबराने में क्या होता है पता है, हमारी प्रिपरेशन थोड़ी सी और अच्छी हो जाती है। It is a harsh truth, क्योंकि जब सेंस ऑफ इमरजेंसी होता है तो हमारी तैयारी अच्छी होती है, बट उसी तैयारी में थोड़ा सा तड़का या फिर उस तैयारी को थोड़ा सा संभालने के लिए हम सब बैक टू बैक लेकर आ रहे हैं Model Paper की सीरीज़, जिसमें ये सीरीज़ आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस सीरीज़ को। पहला क्वेश्चन आपके सामने केमिस्ट्री का है जो कि यहाँ पर है। ज़रा आप देखें and what do you say about that question, क्या समझ में आ रहा है, आप क्या इसको सॉल्व कर पा रहे हैं? बिल्कुल देखें, क्योंकि ऐसे ही कंफ्यूजिंग और थोड़े से मोल्डिंग क्वेश्चंस होते हैं जो कि हमें बार-बार, अ, सोचने पे मजबूर करते हैं कि कैसे क्वेश्चन है। हम सोचने लगते हैं काफ़ी ज़्यादा, लेकिन क्वेश्चंस होते हैं नॉर्मली। तो देखिए ध्यान से पढ़े इसको। German silver is use to make decorative articles, coinage, metal, ornaments etcetera. The name is given because, भाई, अ, जो हमारा जर्मन, जर्मन सिल्वर है इसकी बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, लेकिन इसको जर्मन सिल्वर नाम क्यों दिया गया है इसके बारे में पूछ रहा है क्वेश्चन। तो ध्यान से देखेंगे कि it is a alloy of copper and silver, या फिर जर्मन, लोग थे जिन्होंने पहली बार इसको प्रयोग किया, या एक सिल्वर का एलॉय है, या ये सिल्वर की तरह दिखने वाला कोई ऐसा पदार्थ है। तो यहाँ पर सबसे पहला, सबसे सही और सटीक आंसर ये है कि ये ये क्या होता है, सिल्वर की भांति दिखने वाला कोई एक पदार्थ है। इट अपियर्स लाइक सिल्वर, ये सिल्वर की तरह दिखाई देता है, इसलिए इसको जर्मन सिल्वर कहते हैं। दैट इज इट, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है, ठीक है। Okay okay <laughs> which of the following are not chemical changes, इसमें से ऐसा कौन सा है जो कि केमिकल चेंज नहीं है? Which of the following is not chemical changes. हाँ ठीक है, ध्यान से पढ़ेंगे इसको हम अब। चलो देखें, टेम्परिंग ऑफ आयरन, टेम्परिंग का मतलब होता है गर्म करना, आयरन को बहुत ज़्यादा गर्म करना होता है, ठीक है। या फिर conversion of iron piece into an electromagnetic magnet by passing the current around the iron. या फिर ये पूछ रहा है कि आप क्या कर दो, इसके चारों तरफ इलेक्ट्रो करंट पास कर दो और इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बना दो, या फिर रस्टिंग ऑफ आयरन या मेल्टिंग ऑफ आयरन। सिंपल सी बात है, इसमें केवल एक है जो कि केमिकल चेंज को दिखा रहा है, बाकी और नहीं, यानी कि वन टू एंड थ्री। कहाँ है ये ऑप्शन? तो ऑप्शन नंबर सी सही है, क्योंकि यहाँ पर ये तीनों ही हैं। जैसे conversion of iron piece into electromagnet, भाई मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आना कोई केमिकल चेंज नहीं होता, या फिर लोहे को पीटना गर्म करना भी कोई केमिकल चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो आई होप ये चीज़ें क्लियर होती चली जा रही हैं। Next question, there are two elements calcium and argon, है ना, जिनका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी और एटीन है respectively. The mass number of both the element is forty, they are therefore known as. भाई किसी का भी मास नंबर बराबर है तो मैंने कहा था आइसो बार, बार मतलब भार, आइसो मतलब समान, ऐसा भार जो कि समान हो वो आइसो बार्स है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, यानी कि आइसो बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of the following statement is not correct. कौन सा ऐसा है जो कि यहाँ पर करेक्ट नहीं? अच्छा, एग्जाम में ऑलवेज ध्यान दो कि नॉट करेक्ट वाली बात जो है वो ऑलवेज हमें क्या करती है, कंफ्यूज करती है और हमारे क्वेश्चंस को गलत भी करवा देती है। हाइड्रोजन इज एन एलिमेंट, ये तो सही बात है। Hydrogen is the lightest element, ये भी सही बात है। हाइड्रोजन हैज नो आइसोटोप, यही गलत बात हो गई है। हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, हाँ ये बनाते ही हैं, लेकिन सिंपल हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो कि प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं, तो ये वाली बात यहाँ पर गलत हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, The pH value of a sample of multiple distilled water. भाई आप कहीं से भी अगर डिस्टिल्ड वाटर लेकर आते हो, आशुद्ध जल लेकर आते हैं, तो आशुद्ध जल का जो पीएच वैल्यू होता है वो ऑलवेज सेवन होता है, सात होता है, यानी कि very near to seven, very near to seven. Zero मत कहते ना कभी, क्योंकि जीरो से सात के बीच में जो कुछ भी आता है वो स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब वो एसिडिक प्रॉपर्टी रखता है, ठीक है। तो नेवर से जीरो, वो हमेशा सेवन रहता है। Next, iron sheet kept in moist air gets covered with rust. Rust is, भाई देखो जब भी हमारा आयरन जो होता है रस्टिंग होती है, उसमें आयरन, ऑक्सीजन और वाटर का वो मिक्सचर बन जाता है, आयरन, ऑक्सीजन और वाटर का मिक्सचर हो जाता है वो, ठीक है। तो देखो जैसे अब यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहे हैं, आप भी ऐसे ही अपने सपने को सच करना चाहते हैं तो ज-, देर किस बात की है, आपके लिए देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान सर्वश्रेष्ठ परिणामों को भी लेकर आता है। तो ज़रूर ज्वाइन करें Major Kalshi Classes की ऑफलाइन बैचेस, और लिमिटेड टाइम ऑफर है, आज ही कॉल करें, बिल्कुल देर ना करें, जिसमें आपको, अ, बहुत ज़्यादा अच्छे से डिस्काउंट भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है बच्चे कि ये देखा जाता है कि कोई भी पुअर जो भी बच्चा है वो फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से पीछे ना रह जाए। वी हैव द फैसिलिटीज़ कि आप चीज़ों को अवेल करा पाएँ। आगे बढ़ते हैं। Which one among the following is a micronutrient present in soil for various crops? Always देखो कैल्शियम, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम। देखो पोटेशियम है, ठीक है। एक चीज और याद कर लो, एन पी के, एक चीज याद कर लो, N P K, N for nitrogen, P for phosphorus and K for potassium. तो ये तीनों चीजें जहां पे भी हों वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं फॉर द सॉइल, फर्टिलिटी बढ़ाती है, उर्वरता शक्ति बढ़ाती है हमारी धरती की, पृथ्वी की। Match the list with, okay matching करनी है हमें। आइसोटोप ऑफ यूरेनियम, यूरेम, यूरेनियम का यूज होता है एज अ न्यूक्लियर फ्यूल, ठीक है। आइसोटोप ऑफ कोबाल्ट, कोबाल्ट का यूज करते हो आप जानते हो कोबाल्ट सिक्सटी कैंसर के ट्रीटमेंट में। आइसोटोप ऑफ आयोडीन, आयोडीन का प्रयोग किया जाता है गोइटर डिजीज के ट्रीटमेंट में। और रेडियम जो है वो सिंपल सी बात है सेकेंडरी क्या मतलब कैंसर के लिए, है ना। इवन कोबाल्ट को कहा जाता है पुअर मैन्स, अ, रेडियम, ठीक है, गरीबों का रेडियम कहा जाता है। तो आपको यहाँ पर कौन सा सही लग, लग रहा है बताएं भाई। ए का फोर, बी का वन, ए का फोर, बी का वन, सी का टू, ओके यही वाला सही है, और डी का थ्री, बिल्कुल। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाता है।
तो ये उसी का हिंदी है, आप देख लीजिएगा। सेम क्वेश्चन 18, क्वेश्चन नंबर 8 का। क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे, what is the maximum number of states of matter. भाई ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है एंड I would say कि इससे ज़्यादा सस्ता और मतलब सस्ता मीन्स जस्ट अ लैंग्वेज कि बहुत ज़्यादा ईजी टू अंडरस्टैंड, मतलब हमारे लिए सस्ता, करने के लिए बहुत सस्ता है, हम इसको कर सकते थे। ये NDA CDS जैसे एग्जाम्स में आया है, NDA में आया है, CDS में ये क्वेश्चन आया, CDS में तो अभी रिसेंटली कुछ ईयर्स में ही आया था ये क्वेश्चन। तो आप समझ सकते हो जो मैं बार-बार आपको हल्का फुल्का करती हूँ ये कह के कि बच्चे ध्यान दो, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ टफ नहीं आने वाले हैं, क्वेश्चंस वही होंगे जो बस आपके दिमाग के साथ खेल जाएंगे। आप भूल जाते हैं ये चीज़ें, आप छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान नहीं देते और क्वेश्चन वहीं से आते हैं। तो इस चीज़ की श्योरिटी रखो। यूपीएससी आपकी देखो विद्वता को नहीं, नॉलेज को और थिंकिंग पावर को ज़्यादा चेक करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें रखो कि आप जानते हो कि हमारे पास कितने स्टेट्स ऑफ मैटर है, solid, liquid, gas, Bose Einstein condensate and one is plasma. तो आप 5 स्टेट बताएंगे, 5 states of matter. Honestly it is a PYQ, okay. Which one of the following gases is supporter of combustion? भाई कंबशन यानी जलने के लिए कौन जरूरी है, आप जानते हो oxygen is always responsible for the combustion. Without oxygen combustion is not possible, right? Which one of the following is not a, an allotrope of carbon? Carbon का allotrope नहीं है, कोल, ग्रेफाइट, डायमंड या ग्रेफीन। आप जानते हैं डायमंड, ग्रेफीन, ग्रेफाइट ये तीनों ही क्या है, इसके एलोट्रॉप है। कोल नहीं है, कोयला नहीं है। कोल में कार्बन कंटेंट तो ज़्यादा है, है ना, कार्बन इज मैक्सिमम, है ना, carbon is maximum but it's not allotrope of carbon. Okay भाई किसी की तरह कोई कितना भी दिख ले लेकिन उसका सगा भाई तो नहीं हो सकता ना, वही सीन है। The form of carbon known as graphite, graphite के बारे में समझना है, is harder than diamond, no. Contains a higher percentage of carbon than diamond, no, इसमें कुछ भी ऐसी कोई बात नहीं। It is a better electrical conductor than diamond, it is a, uh, yes, it is a right statement, has equal carbon, okay no. तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। Uh, एक बात और याद रखिए, carbon and its allotrope is a very very must read and complete chapter. आपको ये चैप्टर, ये टॉपिक बिल्कुल बिल्कुल तैयार करना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आने की प्रोबेबिलिटी बनती है, राइट। तो आप अगर, अ, कहते हैं मैम हम तो बाहर हैं, हम, अ, कर नहीं सकते प्रिपरेशन को आकर, तो देखो बेटा अगर आपकी, अ, इवन ऑफलाइन से ज़्यादा कन्वीनियंट है ऑनलाइन वाले courses for your financial condition, और अगर आप चीज़ों को घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो कोई भी टेंशन की बात नहीं है, सेम फैसिलिटी के साथ हम ऑनलाइन भी हैं और आपको बिल्कुल मिलती है सारी की सारी सुविधाएं, ठीक है। और सारे के सारे ऑफर्स आप जानते हैं इस टाइम ऑफर में चल रहे हैं, तो बिल्कुल ही अवेल करवाएं इसको आप।
Penicillin inhibits synthesis of bacterial, bacteria की किस किस सिंथेसिस को रोकता है? तो ऑलवेज याद रखो it is cell wall. Cell wall के सिंथेसिस को पेनिसिलिन रोकता है। पेनिसिलिन की डिस्कवरी किसने की थी? ये क्वेश्चन का आंसर जो भी बच्चा देख रहा है वो कमेंट सेक्शन में देगा। पेनिसिलिन की डिस्कवरी कहाँ से, यानी कौन सी चीज से और किसने की थी, इसका आंसर मस्ट आप जरूर इसका आंसर भेजेंगे। Okay, next, which one um, uh, among the following is the genetic name of causal organism of elephantiasis? यानी कि आप समझो, समझो बेटा एलिफेंटिएसिस या जिसको कहा जाता है हाथी पाँव हिंदी में, ठीक है, इनका, इनको फैलाने या इनको, अ, इसको प्रसारित करने वाला रोगाणु कौन सा होता है? वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी। याद कर लो, काफी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है, काफी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो जरूर इस चीज को आप ध्यान में रख लें। कोबाल्ट इज एसोसिएटेड विद, हम जानते हैं कोबाल्ट जो होता है वो विटामिन बी ट्वेल्व से एसोसिएटेड है, बिकॉज विटामिन बी ट्वेल्व का नाम भी है, देखो नाम है साइनोकोबालामाइन, कोबालामाइन, ओके। तो इससे हमें एक चीज समझ में आती है कि यहाँ से याद कर लो कोबाला यानी कोबाल्ट, साइनोकोबालामाइन, ठीक है। Next, glucose is a source of energy. Which one of the following type of molecule is glucose? हम जानते हैं कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल है हमारा glucose. Okay, which one of the following structure of a plant is responsible for transpiration? देखो ट्रांसपिरेशन, इवोपरेशन दो अलग चीजें हैं, लेकिन है process of evaporation of water ही है ना, जल से ही संबंधित है। आप जानते हो वो होते हैं स्टोमेटा, वो होते हैं स्टोमेटा, जरा ध्यान से देखना, ठीक है। जैसे हमारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं, हमारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं, इनकी ये लीफ है, ओके, ये इनकी लीफ है। लीफ में ना छोटे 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 ऐसे पोर्स होते हैं, है ना, ऐसे छोटे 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 पोर्स होते हैं, हमको जनरली दिखाई नहीं देते, बट दे देखो marker is not working well, तो इससे मत समझना। ऐसे छोटे छोटे पोर्स होते हैं, ये क्या करते हैं बच्चे, एक्सेस वाटर जो प्लांट के अंदर होता है उसको इवोपरेट कर देते हैं, पत्तियों की सतह पर आ जाते हैं, वो स्टोमेटा यानी कि पर्णरंध्र कहलाते हैं हिंदी में, ठीक है। स्टोमेटा को पर्णरंध्र भी कहा जाता है। तो आई होप ये बात क्लियर हुई आपसे। यहाँ पर भी मैच द फॉलोइंग ही है। रेड ब्लड सेल्स क्या करती हैं, आप जानते हैं कि वो ऑक्सीजन का ट्रांसफर करती हैं, यानी कि this one. White blood cells क्या करती हैं, इन्फेक्शन से फाइट करती हैं, जी हाँ। द प्लेटलेट्स क्या करती है, ब्लड कोगुलेशन में हेल्प करती हैं, और प्लाज्मा कोट्स क्या करते हैं, कैरियर ऑफ डिसॉल्व सब्सटेंसेस। तो आप चेक कर लीजिए कि कौन सा ऑप्शन सही है। यहाँ ए का फोर है, ठीक है, यहाँ पर भी है, और बी का टू सही है। द प्लेटलेट्स वाला यानी कि सी का कौन सा है, ओके, सी का है वन, ओके, और डी का है थ्री, यस, तो ऑप्शन नंबर सी सही है यहाँ पर आपका। नेक्स्ट वन, ओके, ये उसी की हिंदी है क्वेश्चन नंबर एटीन की, ठीक है, कंफ्यूज नहीं करना है। आप बोलेंगे मैम ऐसे क्वेश्चंस और प्रैक्टिस को किस तरीके से किया जाए बेटा, तो प्रैक्टिस को परफेक्टली स्टडी मटेरियल ही परफेक्ट बनाता है। तो मुझे लगता है कि एम सी, एम के सी के जितने भी स्टडी मटेरियल्स है बच्चे, हिंद, सबसे बड़ी बात है हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में उपलब्ध है। आप जिस भी भाषा में कंफर्टेबल हैं ये अवेलेबल है। उससे बड़ी बात यह है कि आप घर पे बैठकर इन्हें ऑर्डर कर सकते हैं, आपको कोई हेडेक नहीं लेना है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं, जस्ट वेबसाइट पे जाकर आप इसको घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट है और अभी ऑर्डर करें, क्यों लेट करना किसी चीज़ के लिए, है ना, कहते हैं शुभ काम में देरी कैसी। Next one, neutrophils and lymphocyte originate from. Neutrophil और लिम्फोसाइट कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं? याद रखो ऑलवेज बोन मैरो, दुनिया के कोई भी ब्लड सेल से रिलेटेड कोई भी पूछ ले, न्यूट्रोफिल, थ्रोम्बोसाइट, ल्यूकोसाइट जो भी पूछे, यानी कि प्लेटलेट्स, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, सभी का निर्माण बोन मैरो में ही होता है। अच्छा, हमारी आरबीसी की, अ, जो, अ, कब्रगाह कहलाती है वो स्प्लीन होती है, राइट। ये चीज एक नया पॉइंट है, याद कर लेना, ठीक। अच्छा, ये सही नहीं है इस ऑप्शन के लिए, सही ऑप्शन सी ही है, ठीक है। Which one of the, uh, following hormone is essential for the uptake of glucose by cells in the human body? भाई देखो, ग्लूकोज का अपटेक, अ, जो बढ़ाती है वो इंसुलिन होती है, क्योंकि जब इंसुलिन की कमी होती है हमारे शरीर में, हमारी सेल्स कोशिकाओं तक ग्लूकोज नहीं पहुंच पाता और वही ग्लूकोज हमारे यूरिन से आता है, हमारे ब्लड में ही रह जाता है, सेल्स में नहीं जाता। इसीलिए हमें वीकनेस भी लगती है, भूख भी लगती है और धीरे-धीरे हमारी किडनी पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और लोगों की किडनी पर ज़्यादा रिस्क हो जाता है जब लोगों को डायबिटीज़ होता है। तो next one, which one of the following is the most sensitive to environmental change? We know that they are amphibians. Amphibians है ना, एम्फीबियंस जो होते हैं they are more more, uh, sensitive. जैसे कि मेंढक देखो अपने आप को क्या कर लेता है, छुपा लेता है मिट्टी के नीचे जब उस मौसम, अ, उसके अनुकूल नहीं होता है तब। Thylakoids play a vital role. देखो थैलेकॉइड जो होते हैं ये ऐसी संरचनाएं, सिक्के नुमा संरचनाएं होते हैं जो कि हमारे क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। ये क्लोरोप्लास्ट होता है फोटोसिंथेसिस करने में सहायता करता है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस करने में सहायता करता है। Memory weakness is one of the following part is injured. देखो भाई, हमारी मेमोरी के लिए सेरिब्रम रिस्पॉन्सिबल होता है, जो कि हमारे ब्रेन का सबसे बड़ा भाग है और सबसे विकसित भाग है, ठीक है, और सारी इंटेलिजेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल भाग है cerebrum. Next question, Golgi bodies are absent in. देखो अब सिंपल सी बात है, आप यहाँ पर एक लिस्ट बनाइएगा, गोल्जी बॉडी, न्यूक्लियस, लाइसोसोम, ठीक है, ये सभी चीजें एब्सेंट होती हैं किन में? ऑल मैमेलियन आरबीसी के अंदर। सभी स्तनधारियों की जीवों की जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं उनके अंदर ये अनुपस्थित हैं। तो ये भी आए, ये भी आए, ये भी आए, तो सब में ही आप क्या करेंगे? मैमेलियन आरबीसी से ही करेंगे। तो this is the last question for you today. Areolar connective tissue joints, यानी कि एरियोलर संयोजी ऊतक किसको जोड़ने का काम करते हैं? देखो ये क्या करते हैं, इंट्यूगमेंट और मसल्स को जोड़ने का काम करते हैं। इंट्यूगमेंट और मसल्स को जोड़ने का काम करते हैं, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक है, तो I hope you learn a lot and आपको अच्छा लगा है सेशन, तो बिल्कुल ऐसे ही जुड़े रहें और देखते रहें, प्रिपरेशन अच्छे से करते रहें एंड मिलते हैं फिर ऐसे ही किसी सेशन में। तब तक आप सभी वॉरियर्स को जय हिंद।
जय हिंद बच्चों। तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं NDA का Model Paper. अब जैसे जैसे एग्जाम आ रहा है प्रैक्टिस उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो भाई, इस बार लास्ट अटेम्प्ट में आपको 2023 में फिल इन द ब्लैंक्स देखने को मिले हैं, तो this is the same case, आपको फिल इन द ब्लैंक्स भी देखने को मिल सकते हैं। चलो शुरू करते हैं बच्चों। When people get proper health care it is bound to increase their life. अब देखो यहाँ पे जो लाइफ है ये एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है बच्चों, जिसके बाद हमें क्या चाहिए, नाउन चाहिए। तो अब देखो एक्सपेक्ट मतलब उम्मीद लगाना, ये नहीं होगा। एक्सपेक्टिंग अगेन आईएनजी फॉर्म नहीं होगा। एक्सपेक्टेंसी, हाँ बिल्कुल एक्सपेक्टेड एडजेक्टिव है, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाता है, B for Bombay. Now trust me, जो 50 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में NDA के आते हैं, although this model paper consists of 30 questions, but in 50 questions में इन 30 questions का बहुत अहम रोल होने वाला है। कॉन्सेप्ट और वोकैबुलरी बहुत स्ट्रांग है। सो फर्स्ट का क्या हो जाएगा, B. Next, of course doctors have to show greater dash to their profession. Obvious की बात है, जो डॉक्टर्स है वो क्या दिखाएंगे अपने प्रोफेशन को लेकर, अटेंशन, सतर्कता नहीं, इंटरेस्ट माने पसंद नहीं, अट्रैक्शन बिल्कुल नहीं, मोहित नहीं कर रहे हैं, डेडिकेशन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे। आपको क्या करना है, आंसर करना है, पॉज करना है, चेक करना है। नाउ अब ऑब्वियसली भाई सर्वश्रेष्ठ सिलेक्शन की अगर बात करते हैं तो Major Kalshi Classes के अलावा और कोई ऐसा नाम नहीं है जो प्लेटफॉर्म पे हो सकता है। तो जितने सिलेक्शंस आपको अभी तक देखने को मिले हैं and many more apart from these, आप भी जाते हैं NDA 1 2024 और NDA 2 2024, तो उसके लिए आपको कॉल करना है nine six nine six double three double zero double three पे। Next question, Two summons have been issued by the court, but you have not turned up yet. Now, this is a question related to errors. देखो बच्चों, ये नाउन का क्वेश्चन है, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे इसको देखने में। एरर्स कैसे करना है सबसे बड़ी प्रॉब्लम। अब आप देखो, सबसे पहले एक सेंटेंस का सब्जेक्ट देखो, फिर उसके बाद उसके वर्ब को सेटिस्फाई कराओ। जब सब्जेक्ट वर्ब सेटिस्फाई हो जाए तब आगे बढ़ने की कोशिश करिए। तो अब देखो यहाँ पे बोला है टू समन्स, समन्स का मतलब होता है न्यायालय द्वारा भेजा गया अध्यादेश। तो यहाँ समन्स नहीं होगा क्योंकि इसका भी प्लूरल होता है समन्सेस, राइट। तो एरर आपका किस पार्ट में है? एरर है आपका ए पार्ट में। Next question number four, I know nothing about his whereabout, मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता। तो बच्चों जैसे वेयर सराउंडिंग नहीं होता, सराउंडिंग्स होता है, राइट, वैसे ही वेयर अबाउट नहीं होता, क्या हो जाता है? वेयर अबाउट्स हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे एरर किस पार्ट में है? सी पार्ट में। पैंट नहीं होता, पैंट्स होता है, राइट। ट्राउजर नहीं होता, ट्राउजर्स होता है। Next question number five, it is fact that the height of an adult person is twice as many as his height was at the age of two. देखो यहाँ पे हमें जितना पता है बच्चों की जो मैनी का यूज होता है वो हम लोग काउंटेबल के सेंस में करते हैं, राइट। और मच का यूज किस लिए करते हैं? मच का यूज हम लोग अनकाउंटेबल के सेंस में करते हैं। वेरी फाइन। तो यहाँ पे जो मैनी आया है वो हाइट के लिए आया है, हाइट इज अनकाउंटेबल नाउन। तो यहाँ मैनी ना होके बच्चों क्या हो जाएगा? मच। एरर किस पार्ट में है? B for Bombay. Next question में आने से पहले भाई देखो, अगर आप चाहते हैं C D S, C A P F, F CAT, N D A का हिस्सा बनना तो आपको कॉल करना है nine six nine six double three double zero double three में, और ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही क्लास अवेलेबल है लिमिटेड ऑफर के साथ। नेक्स्ट, द प्रिंसिपल इंडिकेटेड दर्शाना दैट ईदर नरेश, या तो नरेश और दीपू। देखो बच्चों यहाँ पे जो ये कोरिलेटिव कंजंक्शन है बच्चों, इस केस में आपको सेकंड सब्जेक्ट को प्रायोरिटी देनी होती है। सेकंड सब्जेक्ट है दीपू, सिंगुलर है, तो अब इसके बाद जो वर्ब आएगा वो भी सिंगुलर आएगा। तो यहाँ वर्ब ना हो के क्या लग जाना चाहिए था? वॉज। एरर यही है। Responsible for the last week's theft, theft माने चोरी, एरर किस पार्ट में? बी। यहीं पे हो जाता Naresh as well as Deepu, तो फर्स्ट सब्जेक्ट को प्रायोरिटी दी जाती। तो एक ही क्वेश्चन में दो कॉन्सेप्ट समझ लिए, ठीक है। Next, the news spread in the country that Gandhi shot dead. News फैल गई थी देश में कि गांधी को मार दिया गया। देखो दैट के पहले news spread in the country, active, that Gandhi shot dead, Gandhi ने खुद को नहीं मारा, गांधी को मारा गया। और भाई सिंपल पास्ट जब पैसिव में चेंज होता है तो वो was were plus V three लेता है, तो यहाँ पे हमें हेल्पिंग वर्ब देने की जरूरत है। तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा? That Gandhi was shot dead. Next question, okay, अब आते हैं आपका फेवरेट पार्ट सिनोनिम्स में। चलिए शुरू करते हैं, कॉन्टेक्स्ट बेस्ड है। This machine was fabricated in our own workshop. ये जो मशीन है ये बनाई गई है हमारी खुद की वर्कशॉप में। अब देखो ऑपरेटेड माने चलाना, इंस्टॉल्ड माने उसको स्थापित करना, कंस्ट्रक्टेड, फैब्रिकेट मतलब क्या हो जाता है? बनावटी या बनाना ही के सेंस में, है ना, फैब्रिकेटेड, कंस्ट्रक्टेड। तो अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, कंस्ट्रक्टेड और डिजाइंड, राइट। अब देखो यहाँ पे डिजाइन कोई कपड़ा तो है नहीं जिसको डिजाइन किया जा सके, इसलिए यहाँ पे अप्रोप्रिएट सिनोनिम क्या हो जाता है बच्चों? B for Bombay. Next, The quiz game comprises, comprises का मतलब होता है उसमें संयुक्त होना। कंप्राइजेस थ्री राउंड्स। अब देखिए इन्वॉल्व्स मतलब वो खुद इन्वॉल्व नहीं है, तीन राउंड्स इसमें इन्वॉल्व हैं। तो रिटेन्स माने सहना, रिटेन करना, इनकॉर्पोरेट्स माने इलीगल, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे आंसर क्या हो जाता है? कंसिस्ट ऑफ। बच्चों कंप्राइजेस के साथ हम ऑफ का यूज नहीं करते, इसीलिए यहाँ ऑफ का यूज नहीं हुआ है। Next question, his judicious handling of the matter. Judicious का मतलब क्या हो जाता है? बहुत समझदार। जुडिशियस का मतलब क्या हो जाता है बच्चों? समझदार। His judicious handling of the matter saved the situation from going out of control. Nervous, helpful, sensible, cautious माने सतर्क होता है। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? Sensible, judicious, wise. Next, अगर आप ऑफलाइन नहीं जुड़ सकते ड्यू टू एनी रीजन, आप ऑनलाइन जुड़ जाना चाहते हैं तो MKC Major Kalshi Classes learning app है, डाउनलोड करो गूगल प्ले स्टोर से और कॉल करना है nine six nine six double three double zero double three पे for the best selection. Next question, sin is the sole calamity. Calamity मतलब होता है आपदा, that a wise man should apprehend. Apprehend माने समझना या समझा पाना, ठीक है। अब देखो बच्चों, गिव अप माने छोड़ देना, डिस्करेज माने डराना, कॉम्प्रीहेंड का मतलब भी होता है समझना या समझाना, <coughs> फियर माने डर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? टू एक्सप्लेन, जो एक्सप्लेन किया जा सकता हो, that is C. Next, this cloth is coarse in touch. ये जो क्लॉथ है ये छूने में बहुत ज्यादा क्या है, राइट, कोर्स। कोर्स का मतलब होता है खुरदुरा, जिस जो बहुत ज्यादा स्मूथ ना हो। अब देखिए पेनफुल माने दर्द भरा, हार्श माने होता है कठोर, ये इंसानों की फीलिंग्स या भाव के लिए आता है। डेलिकेट तो एंटोनिम हो जाएगा बच्चों, बता बचा क्या, रफ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ से बच्चों एंटोनिम शुरू होते हैं, मस्ट रीड करना है आपको डायरेक्शन दिए हुए, वरना कुछ भी आंसर हो जाएगा। Democracy is a government by conciliation. Conciliation का मतलब होता है कंसाइल करके मिलकर बनाने हुई। अब कोऑपरेशन सिनोनिम कन्फ्रंटेशन माने किसी से पूछताछ करना, इरिटेशन नहीं होगा, एंटोनिम क्या हो जाएगा? डिस्प्यूट माने विवादित। Next question number fourteen, he received a flattering compliment. Compliment का मतलब हो जाता है किसी की प्रशंसा करना, है ना, एक्सटॉल, प्रेस कह सकते हैं। From Sunita immediately after the speech. Parsimony, parsimony को कहते हैं बच्चों कंजूस, पार्सिमोनी को क्या कहते हैं? कंजूस। इयोलॉजी, नोटोरिटी माने शैतान, इयोलॉजी डिसग्रेस, तो यहाँ पे एंटोनिम क्या हो जाएगा? कंटेम्प्ट माने किसी की क्या करना, निंदा करना, क्या करना, निंदा करना। तो कॉम्प्लीमेंट का ऑपोजिट क्या हो जाएगा? किसी का निंदा करना। Next, those whose views are progressive, progressive माने प्रोग्रेसिव बनता है आगे बढ़ने वाले। Often meet with formidable impediments when they begin to act. Outmoded माने जो आउटडेटेड हो गए हों, रेवोल्यूशनरी माने क्रांतिकारी, ब्रेव माने बहादुर, रिट्रोग्रेड माने जो चीज और बदतर करता चला जाए। अब देखो प्रोग्रेसिव माने आगे बढ़ाना, तो इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? रिट्रोग्रेड। नेक्स्ट, This area is well known for plentiful rain. Plentiful का मतलब होता है बाउंटिफुल, लग्जूरियंट, है ना, जो चीज बहुत ज्यादा मात्रा में हो, जो चीज बहुत ज्यादा मात्रा में हो। पुअर माने कम, इम्पोवेरिश्ड माने होता है बच्चों दरिद्रता, इम्पोवेरिश्ड का मतलब होता है दरिद्रता। स्कार्स माने कमी, मिजरली, मिजरली माने कंजूस तरीके से। तो प्लेंटीफुल का एग्जैक्ट एंटोनिम क्या हो जाता है बच्चों? स्कार्स, क्योंकि जरूरी नहीं जिसमें गरीब हो वहां पे कुछ कम या ज्यादा का सेंस हो। स्कार्स कमी होना। Next, the mammoth structure overlooked the building. Mammoth का मतलब होता है ह्यूज, मैमल वर्ड से आ रहा है ह्यूज। एफ्लुएंट माने धनी, टिनी छोटा, ह्यूज, नैरो। एंटोनिम क्या हो जाएगा? Very clear. देखो अगर वर्ड टफ है तो ऑप्शन इजी होगा, अगर वर्ड इजी है तो ऑप्शन टफ होगा बच्चों। Next question number 18, to talk through one's hat. To talk through one's hat का मतलब हो जाता है बकवास करना, टू टॉक यूजलेस, है ना। तो अब देखो, to speak fluently, to talk nonsense, to talk wisdom या टू स्पीक एट रैंडम। यहाँ पे क्या हो जाएगा? टू टॉक नॉनसेंस। ऐसे क्वेश्चंस हम लोग के हर मंडे शाम 5 बजे आपको MKC NDA channel पर देखने को मिल जाएंगे, तो वहां पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। MKC NDA channel पे ही लाइव चलता है 1 घंटे का सेशन, जहां पे आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराए जाते हैं, राइट, हर मंडे शाम 5 बजे, तो उसमें भी जुड़ना ना भूलें। To catch somebody on the hop, to catch somebody on the hop का मतलब होता है किसी को बिना तैयारी के पकड़ना, है ना, किसी को क्या करना, to catch somebody off guard, मतलब टू कैच समबडी अनप्रिपेयर्ड, किसी को अनप्रिपेयर्ड क्या कर लेना, पकड़ लेना या अटैक करना उस पर। तो यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा? B. Next question number 20, to be rolling in money. अब पैसे में रोल कर रहे हैं मतलब बहुत पैसा है तभी तो उस पर रोल कर रहे हैं, तो to be rolling in money का मतलब हो जाता है बच्चों very rich. Now P Q R S, most ऐसे क्वेश्चंस हैं दैट आर वेरी स्कोरिंग, है ना, most scoring topic of English. The Indian woman wants, अब देखो बच्चों चार ऑप्शन है, पी आर क्यू एस। सबसे पहले ऑप्शन देखो फिर एलिमिनेट करो। द इंडियन वुमन वांट्स, हम आपको एग्जैक्ट आंसर देंगे, आप पॉज करके आंसर चेक करोगे। तो यहाँ पे हो जाएगा the Indian woman wants, wants her rightful place and an equal partnership, P R, option है ए। नेक्स्ट एक बार रीड आउट कर देते हैं, तो ऑप्शन है हमारा A, the Indian woman wants her rightful place and an equal partnership in a male dominated society and it is not too much to demand. Next 22 question, our finest contemporary, the correct sequence. देखो पी आर, दो ही ऑप्शन हैं बच्चों, पी और आर, इन्हीं में से चेक करना है, ठीक है। Expenditure of wealth, sorry and, and से शुरुआत हो गई नहीं, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। P, our finest contemporary achievement And toil, toil माने हार्ड वर्क, बिल्कुल D is the correct option. And toil is our unprecedented expenditure of wealth in the provision of higher education to all. बच्चों D is the correct option. Next question, the professor, देखो क्यू पी एस आर चारों है, बट ये देखो बच्चों हु, हु ऐसा रिलेटिव प्रोनाउन है जिसके लिए यूज होता है उसी के साथ आता है, ग्रामर भी काम आती है, तो एस से शुरुआत होगी, एक ही ऑप्शन है। The professor who has explored many jungles about which, which किसके लिए आया, जंगल्स के लिए, I have read will deliver a lecture on the new expedition that he is planning as of now. Next, भाई देखिए जिन बुक्स के बारे में we are proud of, you should also have those books और इनकी प्रैक्टिस मस्ट एग्जाम से पहले। तो आज ही जाइए W W W dot Major Kalshi Classes dot com और इन बुक्स को आज ही ऑर्डर करिए डिस्काउंट के साथ और फ्री डिलीवरी के साथ। Next question number 24, before that she, she subject है, इसके बाद आएगा वर्ब। इन चारों में वर्ब सिर्फ और सिर्फ एस में है। देखो लॉजिक बहुत जरूरी है, अगर आपको टाइम बचाना है इंग्लिश में लॉजिक बहुत जरूरी है। She was elected the deputy, कौन सा ऑप्शन है? C. She was elected the deputy chairman of Rajya Sabha in 1986 and she acted on this post till 1988। Next question number 25, his dynamic personality. अब ये भी सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद आता है जनरली वर्ब, अगर कोई रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है। वेरी गुड, क्यू ऑप्शन से शुरुआत होगी, ऑप्शन हो गया D. His dynamic personality inspired the people of India to strive for the cause of freedom, right. Next है थोड़ा new topic, that is your homonyms, जो कि लास्ट एग्जाम में पूछे गए थे। हेल और हेल, हेल का मतलब होता है बर्फबारी और हेल का मतलब क्या होता है, जब आप थोड़े अच्छे हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, हेल्दी हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बी। एच ए आई एल मतलब pellets of frozen rain and H A L E मतलब strong and healthy. Next question number 27, complacent and complacent. Complacent, complacent का मतलब क्या हो जाता है बच्चों? देखो यहाँ पे चारों ऑप्शन हैं and you have to overlook once all, एक बार सबको देखना है। कॉम्प्लाइसेंट माने होता है इच्छुक, बहुत ईगर होना, है ना, और कंप्लासेंट, कंप्लासेंट का मतलब हो जाता है बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट हो जाना। तो क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन क्या होने वाला है? B. Next question number 28, compliment, ये तो पता है बच्चों, कॉम्प्लीमेंट मतलब होता है प्रशंसा करना और कॉम्प्लीमेंट मतलब होता है पूरक। क्या होता है? पूरक। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? Compliment means to praise and complement सिर्फ एक आई ई का फर्क है, टू गो वेल विद, एक अच्छे से किसी से सहयोग बैठना। Next question number 29, defy and def, defy. देखो डी आई एफ आई मतलब किसी पे क्या करना, भगवान मानना किसी को, और डिफाई माने किसी का क्या करना, विरोध करना, राइट। कौन सा ऑप्शन है? A option.
Last but not the least, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देने वाले हैं, इवोक और इन्वोक का क्या एग्जैक्ट ऑप्शन होना जाएगा, राइट। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी Model Paper के साथ। Don't forget to like and share the session. Thank you, जय हिंद।
जय हिंद मेरे NDA के शेर शेरनियों, कैसे हो बच्चों। चलिए, तो मैं Shiv Prakash Tripathi, faculty of physics, Major Kalshi Classes, आप लोगों के लिए बच्चों 25 क्वेश्चन जो फिजिक्स के हैं उनके बहुत बेजोड़ कलेक्शन मैं लेकर आया हूं, जो कि आगामी परीक्षा में आप लोगों के बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। ठीक है बेटा, तो चलिए इस, अ, मॉक पेपर को आप लोग करना बिल्कुल न भूलिए। और चलिए बेटा शुरुआत करते हैं, फिर देखते हैं कि हमारे क्वेश्चंस क्या हैं और किस तरीके से इनको हल करते हैं हम लोग। तो पहला क्वेश्चन बेटा आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्या है कि यदि तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है तो यह है। अगर किसी वस्तु को, पहला क्या होता है, हम लोगों ने जब इलेक्ट्रिसिटी में हम लोग बेटा डिस्कस करते हैं तो वहाँ पे बताते हैं कि ताप जो होता है, जो रेजिस्टेंस होता है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये क्या है, ये जब टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होता है, प्रतिरोध बढ़ता है, एक नॉर्मल, अ, कंडक्टर की जब हम लोग बात करते हैं। लेकिन कुछ हमारे स्पेशल टाइप के ऐसे भी कंडक्टर होते हैं जिनका टेम्परेचर जब हम इंक्रीज करते हैं तो उनकी रेजिस्टेंस क्या होती है, घटती है। ऐसे, अ, कंडक्टर को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, सुपर, सॉरी, सेमी कंडक्टर बोलते हैं। सेमी कंडक्टर मीन्स अर्धचालक। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है बेटा ये हो जाएगा हमारा अर्धचालक हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो फिर बेटा हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं इसी के साथ। तो अगला क्वेश्चन बेटा हमारा है कि अग्र अभिनत की स्थिति में बढ़ जाता है। बेटा अग्र अभिनत की स्थिति में क्या चीज़ बढ़ती है इसको देखते देखो बेटा, पहले हमारा जब हम बायसिंग करते हैं तो बायसिंग हमारी दो तरीके की होती है, एक अग्र अभिनत और एक हमारा पश्च अभिनत होता है। ठीक है, अगर ये पी टाइप सेमीकंडक्टर होता है या एन टाइप सेमीकंडक्टर। अगर एन टाइप सेमीकंडक्टर बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा हो और पी टाइप कंडक्टर बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हो तो इसको बेटा हम लोग बोलते हैं रिवर्स बायस। क्या बोलते हैं इसको, रिवर्स बायस बोलते हैं। ठीक है, और इस केस में क्या होता है बेटा, करंट की वैल्यू डिक्रीज होती है। ठीक है, लेकिन अगर बेटा आपका जो एन टाइप सेमीकंडक्टर है और P type semiconductor, P type semiconductor battery के पॉजिटिव टर्मिनल से और एन टाइप सेमीकंडक्टर बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ हो तो इसको बेटा हम लोग बोलते हैं फॉरवर्ड बायस। और इस केस में बेटा क्या होता है, इस केस में करंट की वैल्यू बढ़ जाती है। तो in case of forward bias there is an increase in current, current में क्या होता है, इंक्रीमेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा हमारा क्या कहा जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि किस लॉजिक गेट को निम्नलिखित ग्राफ चित्र द्वारा दर्शाया गया है। ये बेटा कौन सा गेट है, एंड गेट है। देखो हमने आप लोगों को क्लास में बताया था कि ये हमारा क्या होता है, ये और गेट होता है, ये हमारा एंड गेट होता है जो डी की तरह बना होता है, और ये हमारा क्या होता है, नॉट गेट होता है। कौन सा, नॉट गेट बोलता है। ठीक है, एंड और नॉट ये हमारे तीन गेट होते हैं। तो नॉट को बेसिकली बेटा हम लोग ऐसे डॉट से भी दिखाते हैं। तो ये एंड है, एंड के पास क्या है, नॉट लगा हुआ है, तो ठीक है, तो ये नंद गेट हो जाएगा, यानी कि नॉट एंड गेट। <clears throat> चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है कि जर्मेनियम क्रिस्टल को एन टाइप का अर्धचालक बनाने के लिए अशुद्धि मिलाई जाती है, यानी कि the impurity added in the germanium crystal to make N type semiconductor. देखो बेटा एन टाइप सेमीकंडक्टर के लिए क्या होना चाहिए, फॉर एन टाइप सेमीकंडक्टर के लिए के लिए हमको जो भी इम्प्योरिटी मिलानी होती है उसको पेंटावैलेंट होनी चाहिए, ठीक है। कौन सी होनी चाहिए बेटा, पेंटावैलेंट। और पेंटावैलेंट हमारे ही होते हैं एक आर्सेनिक, ठीक है, एक हमारा फास्फोरस, ठीक है। तो इसमें जो बेटा कौन सा ऑप्शन है, इसमें फास्फोरस हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स किरण तथा गामा किरण के वेगों का अनुपात क्या है। क्या कहा जा रहा है अगले क्वेश्चन बेटा कि एक्स किरण तथा गामा किरण के वेगों का अनुपात क्या है। तो सबसे पहले बेटा हम लोग ये हम इसको बता दें कि एक्स किरण और गामा किरण ये दो की दोनों हमारी जो किरणें हैं, एक्स किरण और गामा किरण, ये दो की दोनों किरणें बेटा हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है? और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो स्पीड होती है वो three into ten to power eight metre per second होती है। तो दोनों की चाल समान होगी तो दोनों के अनुपात क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेटा हमारा नाभिकीय रिएक्टर एक उदाहरण है। नाभिकीय रिएक्टर बेटा किसका उदाहरण है, कंट्रोल फ्यूजन का, यानी कि नियंत्रित विखंडन का, ठीक है। ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है तो इसको बार बार बताने की जरूरत है ही नहीं। दूसरी महत्वपूर्ण सूचना बेटा कि जैसे हमारे आप लोग देख रहे होंगे, आपको जैसे कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि NDA two two thousand twenty three का जो हमारा बेहतरीन बेटा रिजल्ट था वो था सर्वश्रेष्ठ परिणाम। ये बच्चे जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, जैसे हमारे शाश्वत आनंद जी हैं, नंदिनी सिंह जी, अंबू सिंह जी हैं, ये बच्चे यहाँ के क्या है सिलेक्टेड स्टूडेंट हैं, जो कि 2023 का सेकेंड में बहुत ही अच्छा इनका प्रदर्शन रहा है, ठीक है। तो आप लोग भी बच्चा अगर अपनी मंजिल को पाना चाहते हो और अपनी सिलेक्शन को निश्चित करना चाहते हो, श्योर करना चाहते हो शत प्रतिशत, तो आप लोग भी बेटा जुड़ना ना भूलिए। आप लोगों की डिफेंस के फील्ड में एक वरदान के रूप में धरती Major Kalshi Classes है बेटा, तो आप जल्द से जल्द जुड़कर अपनी सफलता को बेटा निश्चित बना सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए number nine six nine six double three double zero double three पर कॉल करके और जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि NDA सेकेंड और NDA 2024 बेटा आपका इंतजार कर रहा है। चलिए, क्यूरी मात्रा किसका, पियरे क्यूरी और मैडम क्यूरी ने मिलकर बेटा रेडियो एक्टिव का बताया था, यूनिट है, ठीक है। एक भारी नाभिक का दो हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? भारी नाभिक जब हल्के छोटे छोटे नाभिकों में टूटता है तो इस क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, विखंडन बोलते हैं, नाभिकीय विखंडन। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नाभिकीय विखंडन, यानी कि ऑप्शन बी इसका क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बेटा हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि द्रव्यमान ऊर्जा का संबंध निष्कर्ष है, the mass energy relation of the conclusion. Mass energy relation बेटा दिया किसने था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। और इस थ्योरी के लिए इनको बेटा इसको बोला जाता है special theory of relativity. Special theory of relativity के कंसेप्ट के हिसाब से उन्होंने दिया था। तो इसका ऑप्शन डी क्या है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बेटा जो क्वेश्चन है, the main function of the moderators in nuclear reactor. Nuclear reactor बेटा जो मॉडरेटर का काम होता है वो क्या करता है? तो मॉडरेटर जो होता है न्यूक्लियर रिएक्टर में वो ऊर्जा को, न्यूट्रॉन की जो ऊर्जा न्यूट्रॉन विखंडन से ही होता है, न्यूट्रॉनों की ऊर्जा को क्या करता है बेटा, कम कर देता है, यानी कि सोख कर लेता है, ठीक है। तो डिक्रीज एब्जॉर्ब कर लेता है, decrease the energy of the neutrons. Next question, when ultraviolet rays incident on metal plate then photoelectric effect does not occurs, uh, why incident. अब देखो बेटा अल्ट्रावायलेट रेस, अल्ट्रा देखो किसी भी सरफेस पर, आ, ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का आपके चैप्टर का है, अगर कोई मेटल सरफेस है, मेटल सरफेस के पास अगर फ्री इलेक्ट्रॉन है तो जब भी लाइट रेज उस पर पड़ती है तो अगर लाइट रेज की जो फ्रीक्वेंसी है बेटा वो थ्री मेटल की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा है, ठीक है, तब तो उस मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। तो क्वेश्चन बेटा ये कहा जा रहा है कि एक अल्ट्रावायलेट रेज जो है मेटल के सरफेस पर पड़ती है और कोई इलेक्ट्रॉन नहीं निकलता, ठीक है। और जस्ट कौन सी condition, when ultraviolet rays incident on the metal plate then photo electric effect does not occur, तब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की कंडीशन नहीं हो रही है, जब इलेक्ट्रॉन निकलेगा तभी फोटो इलेक्ट्रिक की प्रोसेस होगी। तो किस रेस को, यानी कि किस रेस को हम लोग उस पर डालें, तो अब अल्फा देखो अल्ट्रावायलेट रेज की मान लीजिए कि जो फ्रीक्वेंसी है उसके मेटल सरफेस के थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम है, ठीक है, लेकिन अल्फा के पहले जो सॉरी अल्ट्रावायलेट के पहले जो हमारी रेज है एक्स रेज, एक्स रेज को जैसे ही हम लोग डालते हैं इसमें देखो इन सब की इंफ्रारेड हुआ, चाहे रेडियो वेव हुआ, चाहे लाइट वेव्स हुआ, इन सब की जो फ्रीक्वेंसी बेटा क्या है, अल्ट्रावायलेट से कम है। तो अल्ट्रावायलेट से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, एक्स रेज की। तो एक्सरे डालने पर आपको हो सकता है कि, अ, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को मिल जाए। वेवलेंथ कम होगा, सबसे कम होगा एक्सरे का, लेकिन फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होगी। The radius of curvature of the plane mirror is, किसी भी प्लेन मिरर यानी कि समतल दर्पण का जो वक्रता त्रिज्या होती है वो कितनी होती है, तो बेटा हमारी इनफाइनाइट होती है, ठीक है। तो काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है, प्रकाश पूर्णतः रेखा में संचरित नहीं हो सकता, यह किसके द्वारा बताया गया? प्रकाश को पूर्णतः रेखा में, देखो न्यूटन ने बेटा क्या बताया था, न्यूटन बताया था कि light is a particle, light के पास कैसी नेचर है, लाइट के पास आ, पार्टिकल की प्रॉपर्टी है, यानी कि उसके पास मास, वॉल्यूम, डेंसिटी, एटसेट्रा, एटसेट्रा सारी चीज़ें होती है जो एक पार्टिकल में लाइज करती है। लेकिन प्रकाश पूर्णतः रेखा में संचरित नहीं होता है, रेखा में इस चीज़ को किससे समझा, पार्टिकल समझा नहीं सकता, तो इसके लिए आया था बेटा विवर्तन, ठीक है, इंटरफेरेंस, सॉरी, इंटरफेरेंस, ये व्यतिकरण ऑप्शन होगा इसका, ठीक है, क्या है, व्यतिकरण आया था, इंटरफेरेंस, ठीक।
चलिए फिर हम बेटा अगले अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले बेटा आप लोगों के लिए फिर एक महत्वपूर्ण सूचना हम आप लोगों को बताना चाहते हैं कि जो भी छात्र जिनकी इच्छा तो दिली इच्छा तो बहुत है बच्चों की वो देश की सेवा करना चाहें, क्योंकि देश की सेवा करने का बेटा जज्बा ही कुछ और होता है, लेकिन किसी भी कारणवश वो संस्था में हमारे प्रवेश नहीं कर पा रहे या आ नहीं पा रहे हैं, उनको कुछ कठिनाइयाँ हो रही हैं, तो उनके लिए बच्चों Major Kalshi Classes लेकर आया है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। उसके लिए बेटा करना क्या पड़ेगा आपको, बस अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है और MKC लर्निंग ऐप को आपको टाइप कर लेना है। टाइप करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जैसे रजिस्टर करोगे आपको सारे के सारे कोर्सेस उस पर दिखने लगेंगे। कोर्स को आप सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बारे में आगे के प्रोसेस को करके आप जल्द से जल्द एडमिशन लेकर अपनी सफलता को निश्चित बना सकते हैं। ठीक है, चलिए बच्चे फिर हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसकी, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में बेटा जाती है तो केवल फ्रीक्वेंसी छोड़कर एम्पलीट्यूड, वेलोसिटी सारी चीज़ें बदल जाती है। ठीक, क्यों फ्रीक्वेंसी क्या है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी आपके सोर्स पर निर्भर करती है, वो माध्यम पर निर्भर नहीं करती। ठीक है, तो आवृत्ति वही रहेगी, बाकी सारी चीज़ें क्या होंगी बेटा बदल जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा। A person suffering from presbyopia should use, एक ऐसा आदमी है जिसको जरा दृष्टि दोष है यानी कि प्रेसबायोपिया है, तो कैसा लेंस यूज करेगा, दोनों फोकल लेंथ का, यानी कि जिसके पास कॉन्वेक्स और कॉनकेव दोनों होना चाहिए। जो चश्मा लगता है उस चश्मे के नीचे वाला जो पार्ट है कॉन्वेक्स होना चाहिए, ऊपर वाला कॉनकेव। A bifocal lens whose lower portion is convex, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। हमने इस चीज़ को क्लास में भी डिस्कस किया है। मानव नेत्र के भैगेपन को दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस एक का प्रयोग किया जाता है? Which one of the following use to remove the astigmatism. Astigmatism के लिए बेटा हमने बता रखा है पहले से ही कि सिलेंड्रिकल लेंस का हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने लाइट के चैप्टर में सब चीज़ें डिस्कस की थी कि हमारी जो डिफेक्ट होती है, डिफेक्ट ऑफ साइज बेसिकली चार तरीके की होती है, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया और एस्टिग्मेशन। हरित गृह प्रभाव का कारण क्या है, इसमें से पूछा गया है बेटा कि हरित गृह प्रभाव का जो कारण है वो क्या है, तो फटाफट से बता इसका जवाब बताइए कि हरित गृह प्रभाव का कारण क्या है। ठीक है, what is the cause of the green house effect. Green house का इफेक्ट क्या कारण सबसे बड़ा क्या है, इंफ्रारेड है। ठीक है, इंफ्रारेड के कारण ग्रीन हाउस इफेक्ट हमारी हुई है। चलिए नेक्स्ट पर बढ़ते हैं बेटा कि the ozone layers is earth atmosphere is crucial for human survival because it. पृथ्वी के वातावरण में ओजोन परत मानव के अस्तित्व के लिए बहुत आवश्यक है। क्यों? क्योंकि बेटा क्या करता है, इससे जो भी रेडिएशन होता है, जैसे अल्ट्रावायलेट रेज आती है, उन अल्ट्रावायलेट रेज को क्या करता है ये वापस रिफ्लेक्ट कर देता है। ओजोन लेयर हमारा बेटा पाया कि ओजोन लेयर का जो फार्मूला होता है वो ओ थ्री होता है, और ये हमारे अर्थ के ऊपर एक पार्ट है स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर में को हम लोग ओजोन लेयर के ही पार्ट बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है, इसमें आयनन होते हैं, रेडियो संकेतों को परावर्तन करता है, पराबैंगनी किरणों को रोक देता है। ठीक है, यानी कि रिफ्लेक्ट अल्ट्रावायलेट रेस।
नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट पे पहले आपको फिर से बेटा वही स्क्रीन पे दिख रहा होगा जैसा कि, कि ये हमारे क्या है, ये बेटा हमारे पब्लिकेशंस की बुक है, MKC पब्लिकेशंस की बुक है। जो भी छात्र निश्चित सफलता के लिए बेटा तैयारी कर रहे हैं और उन्हें सफलता अब निश्चित रूप से चाहिए, उसके लिए बेटा क्या है, जो भी सीरियस छात्र है, ठीक है, ऐसे नहीं कि हर छात्र इच्छा तो है लेकिन इच्छा और हमारे अंदर कोई मतलब हमने मूड बना लिया कि हमको तैयारी करनी है, तैयारी करने से बेटा कोई चीज़ नहीं होता, तैयारी के लिए से करने के साथ साथ आपको उसके लिए लगना पड़ता है, तब कोई भी चीज़ मिलती है, ठीक है। तो उसके लिए बेटा क्या है, जैसे आप लोगों की स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि हमारे पब्लिकेशंस की बुक है। इन पब्लिकेशंस के बुक में बेटा क्या है, सारे के सारे कंसेप्ट्स, पी वाई क्यू, हर चीज़ बेटा इतनी सफिशिएंट मात्रा में मर्ज की गई है, जिससे कि एक बच्चा अगर सीरियस रूप से इस बुक को पढ़ लेता है तो उसकी सफलता की जो गारंटी शत प्रतिशत हो जाती है बेटा, ठीक है, क्योंकि इस बुक में आपके सारे के सारे कंसेप्ट मर्ज किए गए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बुक बच्चों दोनों माध्यमों में उपलब्ध है, जिससे हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम दोनों माध्यमों के छात्र बेटा क्या है इसे पढ़कर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी बेटा इस बुक को अगर आप ऑर्डर करते हैं तो अभी एक बहुत बड़ा डिस्काउंट भी चल रहा है पच्चीस परसेंट का, ठीक है, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट एक एप्लीकेशन के बुक में बहुत बड़ा डिस्काउंट होता है, ठीक है। तो फटाफट से बेटा इसको आप ऑर्डर करके मंगाकर अपनी तैयारी को और बेहतर बना लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा हम लोग। अगला क्वेश्चन कर रहा है the rainbow appears due to, rainbow किस कारण से होता है भाई? Dispersion and total internal reflection के कारण होता है, अगर ये दोनों नहीं है तो रिफ्लेक्शन, ठीक है, तो रिफ्लेक्शन के कारण हमारा क्या होता है, रेनबो बनता है। अगला चीज, सूर्य किरणों की तीव्रता किस उपकरण द्वारा मापी जाती है? ठीक है, सूर्य किरणों की तीव्रता, तीव्रता के लिए बेटा हमारा क्या होता है, एक्टिनोमीटर होता है, ठीक है। सूर्य किरणों की तीव्रता, intensity, intensity of sun rays, intensity, intensity of sun rays, अगर मेजर्ड की बात आए किसके द्वारा हम लोग मेजर्ड करते हैं, तो ये बेटा हम लोग मेजर करते हैं एक्टिनोमीटर, ठीक है, एक्टिनोमीटर। अच्छा, एक चीज़ और बेटा होता है इसमें कि टेम्परेचर ऑफ द सन किससे मेजर करते हैं, टेम्परेचर ऑफ सन, अगर सूर्य की तीव्रता, प्रकाश की तीव्रता नापनी हो तो इसके लिए हम लोग बेटा यूज करते हैं पायरोमीटर का, ठीक है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। सूर्य का जो तापमान होता है लगभग छह हज़ार डिग्री <clears throat> सेल्सियस होता है, ठीक है। चलिए बेटा इसी के साथ हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है बेटा हमारा कि एक कार आधे समय तक अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है तथा शेष आधे समय में चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। यदि कुल तय की गई दूरी साठ किलोमीटर है तो कार की औसत चाल क्या होगी? इसके लिए बेटा जो भी बच्चे क्लास <clears throat> में थे प्रेजेंट थे कंटिन्यू के लिए मैंने एक बहुत शॉर्टकट ट्रिक बताया था कि जब बेटा समय समान हो, समय समान हो यानी कि आधा आधा करके समय है ना, तो औसत वेग जो होता है सभी वेगों वेगों का औसत होता है, V one plus V two by two कर देंगे, जब समय समान होता है। तो यहाँ से 80 प्लस चालीस बटे दो यानी कि एक सौ बीस साठ किलोमीटर पर आवर आ जाएगा, ठीक है, इसका ऑप्शन है। लेकिन जब बेटा दूरियाँ समान रहे, ठीक है, जब दूरियाँ आपकी समान रहे तब औसत वेग का हमने सूत्र बताया था आप लोगों को short trick, two V one V two upon V one plus V two, जब दूरी समान रहे। जैसे कह दे कि दस पहले दो किलोमीटर इतनी वेलोसिटी से, फिर अगला दो किलोमीटर इतनी वेलोसिटी, फिर अगला भी दो किलोमीटर इतनी वेलोसिटी से, तब इसके लिए हम लोग इसको अप्लाई करते हैं। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा हमारा, समान संवेग वाले दो गतिमान पिंडों की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात क्या है। संवेग क्या है बेटा, संवेग दोनों का समान है। आगे क्या कहा गया है, उनके गतिज ऊर्जाओं का अनुपात यानी कि ई वन और ई टू का जो अनुपात है वो चार अनुपात एक है, तो उनके द्रव्यमानों का अनुपात भाई देखिए P one by P two यानी कि पी बाई पी का होल स्क्वायर ये हो जाएगा M one E one upon M two E two, ठीक है। तो ये तो वन हो गया और M one by M two और E one by E two कितना है बेटा फोर बाई वन, तो ये आ जाएगा one by four equals to M one by M two, तो ये रेशियो कितना आ गया वन रेशियो फोर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि relation between the ratio of specific heat gamma of gas and degree of freedom, gamma degree specific heat और डिग्री ऑफ फ्रीडम के बीच जो संबंध होता है बेटा, degree of specific heat is equal to two plus degree of freedom होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बेटा। संग्रहण और पुनरुत्पादन के लिए प्रयुक्त युक्ति कहलाती है, यानी कि the device to record and reproduce the detection of the recording sound, ऐसे के लिए केवल ग्रामोफोन का बेटा यूज किया जाता है। इसके लिए क्या है बेटा, ग्रामोफोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम लोग। किसके कारण ध्वनि तरंगों में प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है? ध्वनि तरंगों में किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है? तो इसके लिए बेटा क्या है, ध्वनि का परावर्तन। ध्वनि के परावर्तन के कारण ही क्या होती है, ध्वनि की परावर्तन होती है, जैसे इको वगैरह भी जनरेट होता है, ठीक है। तो ये बेटा आज के हमारे जो 25 क्वेश्चन के बेजोड़ क्वेश्चन के जो NDA में आपके संभावित है कि आ सकते हैं, उनका कलेक्शन था। तो ऐसे कलेक्शन बेटा हम लोग आप लोगों के साथ लेकर मॉक पेपर के रूप में और अन्य क्लासेस के रूप में उपलब्ध उपलब्ध होते रहेंगे। बेटा इसको देखना और जुड़ना बिल्कुल भी न भूलिए, ठीक है, अगर आप सफलता अपनी निश्चित करना चाहते हैं तो। फिर बेटा हम लोग मिलते हैं अगले मॉक पेपर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद my dear student, this is Jain Singh, faculty of GS, Major Kalshi Classes. बेटा Major Kalshi Classes में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम लोग देखते हैं आपके NDA के जीके पार्ट को, जो कि बेहतरीन प्रश्न है। इसे आप जोरदार तरीके से पढ़िएगा और नियर और डियर में शेयर भी करिएगा। आइए come to the point. With who gifted the Badshahnama to King George in 1799? 1799 में किंग जॉर्ज को बादशाहनामा किसने भेंट किया था? अबुल फजल, अब्दुल हमीद लाहौरी, अवध के नवाब, विलियम जोन्स। तो इसका करेक्ट जवाब मेरे शेरों क्या होगा? इसका करेक्ट जवाब यहाँ पर, इसका करेक्ट जवाब अवध के नवाब, अर्थात इसका करेक्ट जवाब क्या हुआ भैया? Option C, Nawab of Awadh. Next, सारे प्रश्न अपने आप में बहुत जानदार हैं। दक्षिण भारत में कहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1639 में व्यापार चौकी ट्रेडिंग पोस्ट का निर्माण किया था? Who among the following pioneering Bengali women where in South India did the British East India Company construct a trading post in 1639? Cuddalore, Madrasapatnam, Kalahasti, Karwar. तो इसका करेक्ट जवाब क्या होगा मेरे शेरों? ऑप्शन बी। खूब गौर से देखिएगा, बहुत ही टफ प्रश्न है। ठीक शेरों, आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। निम्नलिखित में से किस युद्ध से भारत में ब्रिटिश राज की औपचारिक नींव पड़ी?
Which one of the following battles could be seen as laying the formal foundation of the British Raj in India? Third Battle of Panipat, Battle of Plassey, Battle of Buxar, Revolt of 1857। तो इसका करेक्ट जवाब क्या होगा मेरे शेरों? Option B, battle of Plassey. क्या होगा भैया? बैटल ऑफ प्लासी। ठीक भैया, आए come to the next question. अगला प्रश्न गौर से पढ़ें। जैसे निम्नलिखित में से किसने 1793 में बंगाल के चिरस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की? Who among the following introduced the permanent settlement of Bengal in 1793? Lord Cornwallis, Lord Ripon, Robert Clive, John Adam. तो इसका करेक्ट जवाब मेरे भैया option A, Lord Cornwallis. Come to the next question. अगला प्रश्न गौर से देखें। यहाँ पर राजमहल क्षेत्र में दामिन ई को क्या था? What was Damini Koh in Rajmahal area? तो इसको आप गौर से पढ़ेंगे, बहुत लंबा नोट्स है। जैसे भूमि का एक विशाल क्षेत्र जिसका सीमांकन किया गया था और जिससे संथालों की भूमि, संथालों की भावी अर्थात भविष्य में भूमि घोषित किया गया था। पहाड़ियाओं की भूमि जो विशेष रूप से धान की खेती के लिए थी। नौ ब्रिटिश इलाका जो सैन्य फौज, नौ निर्धारित किए गए किसान, नौ। तो यहाँ पर आपका करेक्ट जवाब पहला ही है जिसको आप कहेंगे ऑप्शन ई। क्या कहेंगे मेरे शेरों? ऑप्शन ई। इसको पढ़िएगा, बहुत जानदार प्रश्न है। आइए हम लोग आगे बढ़ें। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप सारे शेर जो कि 16 years Major Kalshi Classes Pvt Ltd India देख रहे हैं, एनडीए, NDA में सेकंड 2023 में सर्वश्रेष्ठ परिणाम रहा और एडमिशन ओपन है, जो India का सर्वश्रेष्ठ डिफेंस एकेडमी है। आप फौरन NDA 2024 फर्स्ट के लिए आप दाखिला लें, फौरन एडमिशन कराएं और लिमिटेड टाइम ऑफर का आप फ़ायदा उठाइए। आज ही इस नंबर पर आप कॉल करें। ठीक मेरे शेरों, आप फौरन जुड़ें और यहाँ तक कि लिमिटेड पीरियड इसका आप फौरन फ़ायदा उठाएं, विलंब बिल्कुल न करें मेरे शेरों। आइए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन गुडेम रंपा विद्रोह से संबद्ध थे? Who among the following was associated with Gudem Rampa revolt? Birsa Munda, Kunwar Kushal, Alluri Sitaram Raju, Mangal Pandey. तो इसका करेक्ट जवाब मेरे शेरों क्या होगा? ऑप्शन सी। क्या होगा? अल्लूरी सीताराम राजू। नेक्स्ट, अगला प्रश्न। प्रश्न आपको देखने से लग रहा होगा गजब का प्रश्न है। यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक निम्न में से कौन था? Who among the following was the founder of the Young Bengal movement? देखिए, हेनरी विवियन डेरोजियो, डेविड हेयर एवं द्वारकानाथ टैगोर, प्रसन्न कुमार टैगोर। तो इसका करेक्ट जवाब option A, Vivian Henry Vivian Derozio. Next, अगला क्वेश्चन गौर से पढ़ें। थियोसॉफिकल सोसाइटी का नेतृत्व किसने किया था? The Theosophical Society was led by A O Hume, Arthur Griffith, Annie Besant और लॉर्ड डफरिन। तो इसका करेक्ट जवाब option C means Annie Besant. कौन भैया? Annie Besant. नेक्स्ट, सत्य शोधक समाज, सत्य की खोज करने वाला समाज की स्थापना किसने की थी? The Satyashodhak Samaj, truth seeking society was set up by Vinoba Bhave, Jyotiba Phule, B R Ambedkar, C Rajagopalachari. तो इसका करेक्ट जवाब मेरे शेरों क्या होगा? ज्योतिबा फुले। इन्होंने ही गुलामगिरी पुस्तक भी लिखी। तो कौन? ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट, अगला प्रश्न गौर से देखें। निम्नलिखित में से किसकी मृत्यु निर्वासन देश निकाला में हुई थी? Who among the following died in exile? Rani Lakshmibai, Bahadur Shah Zafar, तात्या टोपे, नाना साहब। तो इसका करेक्ट जवाब option B, Bahadur Shah Zafar, Bahadur Shah second Zafar. Next हम लोग आगे बढ़ें, इससे पहले आपको बता दें कि आप फौरन MKC लर्निंग ऐप से जुड़ें, जो India's number 1 app for defence exam, जो सबसे सस्ता सबसे अच्छा देश का, ताकि हर गरीब बच्चा फौजी अफसर बन सके। NDA फर्स्ट 2024 मिशन 550 प्लस का स्कोर, ऑनलाइन तैयारी का सबसे अफोर्डेबल प्राइस में लिमिटेड टाइम ऑफर का फ़ायदा उठाएं, आज ही कॉल करें इस नंबर पर, best result in India. Next अगला प्रश्न, सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। Match the list first with list second and choose the correct answer using the codes given below. List first, list second. First farmers movement और दूसरा जो लिस्ट सेकंड है वह है रीजन से। तो यहाँ पर इसका करेक्ट जवाब आप देखिए, जैसे मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह कहाँ हुआ? यहाँ मालाबार, केरल के तट के सम्मुख। इसका मतलब ए का शेरों क्या होगा? ऑप्शन ए का थ्री, ए का थ्री। और रामोसी, रामोसी कृषक बल कहाँ? महाराष्ट्र। इसका मतलब एक। और कूका विद्रोह, कूका कहाँ हुआ मेरे शेरों? कूका पंजाब में हुआ। पाबना कहाँ हुआ? ये यहाँ पर। इसका मतलब सी का फोर और अब बचा कौन? केवल डी, डी का टू हो जाएगा। तो यहाँ इकतीस बयालीस, कहने का मतलब इसको यहाँ पर ये नहीं लिखा गया तो आप कहेंगे थ्री ए फोर टू और ऊपर दिया रहेगा ए बी सी डी। तो ये रहा है आपका करेक्ट आंसर। कौन सा? ये जो यहाँ पर लिखे, तो इसको गौर से आप पढ़ लीजिएगा। आइए कम टू द नेक्स्ट।
1860 में प्रकाशित नील दर्पण का लेखक निम्नलिखित में से कौन था? Who among the following was the author of Nil Darpan published in 1860? Reverend James Long no, Michael Madhusudan no, Raja Ram Mohan Roy no. तो बचे कौन? दीन बंधु, ऑप्शन डी। क्या सही होगा भैया? दीन बंधु मित्रा। ये बहुत पूछता आपके एग्जाम में यार, इसके लिए तो आप एकदम रेडी रहिएगा। भूदान आंदोलन प्रारंभ इनमें से किसने किया? Who among the following initiated the Bhoodan movement? Ram Prasad Bismil no, Vinoba Bhave ने किया। कौन भैया? Option B, option B Vinoba Bhave. तो इस प्रकार तेरह का थर्टीन का ऑप्शन बी सही। आइए और आगे बढ़ें। अगला प्रश्न, 1866 में दादा भाई नौरोजी द्वारा लंदन में निम्नलिखित में से कौन से संघ या संस्था की स्थापना की गई? Which one of the following association was founded in London by Dadabhai Naoroji in 1866? तो क्या होगा? The Bengal British India Society no, the East India Association got, यही आपका भी सही होगा। The British Indian, the Madras no. तो 14 का करेक्ट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन बी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न गौर से देखें। वर्ष 1928 में कांग्रेसी नेताओं की एक समिति ने भारत के लिए एक संविधान का मसौदा तैयार किया। इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? In the year 1928 a committee of Congress leaders drafted a constitution of for India. The committee was headed by किसके द्वारा? Mahatma Gandhi no, TB Sapru no, Motilal Nehru के द्वारा। किसके द्वारा मेरे भैया? Motilal Nehru. Means correct answer option C. आइए अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न, जयपाल सिंह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which one of the following statements about Jaipal Singh is not correct?
वे संविधान सभा के सदस्य थे। He was member of constituent assembly. उन्होंने आदिवासी महासभा की स्थापना की। वे पहली भारतीय राष्ट्रीय हॉकी टीम के कप्तान थे। उन्होंने छत्तीसगढ़ के लिए एक अलग राज्य का अभियान चलाया। तो इसका करेक्ट जवाब मेरे शेरों की यही रंग है, शेष टोटल करेक्ट, ऑप्शन डी शेरों। ठीक भैया, आए अगला प्रश्न, come to the next question. इसे देखें, लिस्ट फर्स्ट, सूची एक, सॉरी, अब आप यहाँ पर इस प्रश्न को हम लोग कर चुके हैं। यहाँ आप देखें, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों को नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग चुनें। तो बाल गंगाधर तिलक क्या सही है? The Arctic home in the Vedas means a. Dadabhai Naoroji poverty and un British rule means four. Mahatma Gandhi क्या लिखे? हिंद स्वराज, सी का टू, डी का जवाहरलाल नेहरू डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, ऑप्शन सी क्या होगा? ए बी सी डी, तो ऑप्शन सी सही। ठीक मेरे भैया, आइए अगला point, come to the next. Ilbert विधेयक के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? Which one of the following statement about the Ilbert bill is correct? इसे आप बहुत ध्यान से पढ़ें और इसका आखिर करेक्ट कौन है? तो यहाँ पर इसमें, इसमें प्रस्तावित था कि आपराधिक मामलों में भारतीय मजिस्ट्रेट यूरोपियों पर न्याय विचार करेंगे। बिल्कुल सही, ये पहला ही ऑप्शन हमको क्या मिल गया? सही। तो अब हमें आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। आइए अगला प्रश्न गौर से पढ़ें आप। हम लोग पढ़ें इससे पहले आपको बता दें कि आप सारे लोग MKC पब्लिकेशन से जुड़े to crack all defence exams. ये वो बुक्स जो आपको फौजी बनाए। वर्तमान में ये हमारे पब्लिकेशंस है, Hindi English as it is. यहाँ देखिए 25% का बम्पर मेगा डिस्काउंट चल रहा है, यहाँ तक कि फ्री डिलीवरी की भी सुविधा। तो आप फौरन ऑर्डर बुक करें और इन्हें जम के पढ़ें, पास हों। कम टू द नेक्स्ट, अगला देखें।
कथन वन या एक, वर्ष 1946 में council of the Muslim League ने कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किया। कथन दो, मुस्लिम लीग ने अंतरिम सरकार में शामिल होने से मना कर दिया। तो यहाँ लिखा गया दोनों कथन सत्य हैं और कथन फर्स्ट सही स्पष्टीकरण है। यहाँ देखें दोनों सत्य हैं लेकिन कथन दो कथन एक का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इसको ध्यान से पढ़ें, लेकिन इसका करेक्ट जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, दोनों सत्य हैं लेकिन व्याख्या नहीं है। इसको बहुत गौर से पढ़िएगा फिर से आप ठीक से रहो। आइए अब हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न, इसे गौर से पढ़ें आप। बीसवीं शताब्दी के पहले दशक में होने वाली का निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। Arrange the following events occurring in the first decade of the twentieth century in their correct chronological order. तो पहला क्या दिया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बम्बई अधिवेशन कब? 1885। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना 1906। बंगाल विभाजन 1905। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सूरत अधिवेशन 1907। तो सबसे पहले क्या आएगा भैया? पचासी आएगा एक, इसके बाद पाँच आएगा अर्थात तीन, तो एक तीन एक तीन, गुड। इसका करेक्ट जवाब क्या होगा? ट्वेंटी का करेक्ट आंसर बी क्या होगा भैया? ऑप्शन बी। ठीक से नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें, यहां पर गौर से पढ़िए। जैसे लॉर्ड कर्जन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? Which of the following statement regarding Lord Curzon is true are true? तो ये बताइए इसका करेक्ट जवाब क्या होगा? इसका करेक्ट जवाब आप देखें, कांग्रेस के प्रति उसकी पूर्ण सहानुभूति थी, उसने सहायक संधि प्रारंभ की, वह भारत के वायसराय के रूप में लॉर्ड कैनिंग का उत्तराधिकारी बना, उसने ढाका, चिटगांव और राजशाही के भागों को बंगाल के बंगाल के अलग किया अलग किया और उन्हें असम में मिलाया। कौन सा सही है? तो इसका करेक्ट जवाब क्या होगा मेरे भैया? क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट जवाब ऑप्शन डी।
क्या होगा? ऑप्शन डी। खूब गौर से पढ़िएगा, नहीं तो तुरंत फंसेंगे आप लोग। ठीक, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. Morley Minto सुधार ने राज्य विधान सभाओं में शासकीय बहुमत समाप्त कर दिया। भारत सरकार अधिनियम 1909 के बावजूद गैर सरकारी व्यक्ति स्थानीय निकायों में अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित हुए। इसमें क्या सही होगा? खूब गौर से पढ़िए भैया। इसका करेक्ट जवाब ऑप्शन सी, ये भी सही है और ये भी सही है। तो क्या सही होगा? ऑप्शन सी। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें। असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। Non cooperation movement was rolled back. प्रथम विश्व युद्ध के बाद, after first world war, Chauri Chaura घटना के बाद, आफ्टर चौरी चौरा इंसिडेंट, बारदोली सत्याग्रह के बाद, आफ्टर बारदोली सत्याग्रह, गांधी इरविन समझौता के बाद। तो यहाँ पर करेक्ट जवाब क्या होगा? सारे लोग जानते होंगे, चौरी चौरा, फाइव फेब 1922, चौरी चौरा के तुरंत बाद ये वापस ले लिया गया, मीन्स ऑप्शन बी। अगला बहुत गौर से देखें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस वायसराय के, किस वायसराय काल के दौरान स्थापित की गई? The Indian National Congress was established during the tenure of which British viceroy? Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Dufferin, Lord Mayo. तो इसका करेक्ट जवाब क्या होगा मेरे भैया? लॉर्ड डफरिन, ऑप्शन सी। क्या होगा? ऑप्शन सी। आइए आपके एग्जाम का लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फिफ्थ प्रश्न को देखते हैं हम लोग। जब भारत ने स्वतंत्रता प्रस्ताव या स्वतंत्रता प्राप्त की तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? When India achieved freedom, who was the president of Indian National Congress? Jawaharlal Nehru no, Vallabh Bhai Patel no, Maulana Azad no. अब बचा कौन? जेबी कृपलानी, आचार्य जेबी कृपलानी। तो इसका करेक्ट जवाब ऑप्शन डी। ठीक शेरों, ये रहा आपका पच्चीसवां बेहतरीन क्वेश्चन। और हम लोग मेरे शेरों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद। लेकिन उसके पहले एक बार फिर बता दें, आप इसे अपने नियर और डियर में बम्पर शेयर करें। ये हमारे रहे शानदार 25 क्वेश्चंस। ठीक शेरों, हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।